आनंद में से बेतत सब जावे महामा ओच सबस्री ओखुलगामा करत कुले हले निसर वासर अनंद में बेतत सब जावे महाम ओच में सीगो खुलगामा करत कर दो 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 कर बोलो यमने महाराणी की जय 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 बोलो यमने महाराणी की जय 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 महाराणी की जय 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 बोलो यमने महाराणी की जय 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 प्यारे महाराणी की जे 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 बोलो महाराणी की जे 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 तो बर्या प्दध can जिए जै ये पियाड़े विठ लाखी जे जो पिया रहने महातरीजे महारानी की जै जै महारानी की जै ये बोलो यमने महराणी कीजै ये प्यारे वनलब कीजै ये प्यारे वनलब कीजै ये प्यारे विटल कीजै ये बोलो यमने महराणी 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 बोलू यहुने माराणी कीजे ये प्यारे बल्लब कीजे ये प्यारे विट्र लगीजे बोलू शिभागवत बगवान कीजे शिगिरिराज धरन कीजे शिवल्लब हादीश कीजे अद्भूत प्यारे बल्लब कीजे खरिकर गोंडल नगरी बड़भागी नगरी शे बक्ती नगरी चे सु संस्कृत नगरी शे के वो दिव्य अउसर गोंडल नगरी नांगने कांके हमना वधाई कई रहाता के कोईपण नगर जया वल्लबनो निवास थाई जया प्रभूविराज ये आपको आप गोकूल बंतु ओई शे तो गोकूल समी गोंडल नगरी नांगने आचारे वर्यों स्थाई निवास करता शी गोविंद कुंज हवेली नू निर्माण आज प्रांगन पुनित सोसाइटी आ प्रांगन नी सामेन अपनोटमा नजिकना बविशमाज आगामी पांच तारिखे ए हवेली नू भूमुविजन थवा जेर्यू छे अने एपुर्वे गोंडली वैसोर्षष्टी शी वल्लबन आगमन नी चड़ी वधाई स्वरूपे एके वह दिविया सत्संग शी क्रश्ण कथामृत कथा कथामृत चरित्र अने एपन दसमसकंद भगवान नी दसमसकंद नी बालली लाओ जमान नहीत छे एभी कथा स्वर पे अपने मानवा जे रिया शीया जेमनी पावंद सन्नी दीमा जेमनी अध्यक्ष्तामा आ दिवे सत्संगों अपने स्वर्ण पान करवाना शीये एवा पुझपाद गोश्वामी शी दामोदर लाल जी महराश्ची आ सभामा सवती वरिष्टी वाचारे वर्यों यहना जे ग्रीचाती आत्म जाओ पुझपाद शी कोरणने महोद एशची दे मैं आपने कंथरा रस जमना मदूर् शीमुके श्मन करवाना शीये वाजी दर्शन को मार् जी महोदो इश्यक्ष्यक्ष्यंक अभर जर्णी पैत श्र आज आचारे वरोड़ना अपना सव ना अपना सव ना दंडवस संग अंगीकार करा होता अपने तालियों ना गंड़ेडाग सतिस्वागेतों भ्यावदन करिये सत्संग शुरू थाई ए पुरुवे हुँ विरंती करीश मनोती परिवार ना भाई बैरोंने सव पहला अमारा शी रमेज भाई धड़ूख परिवार जमना माध्यमती गोविंद कुझ हवेली मुख्य मनोत सरूपे सिद्ध थवाजेरी शे ए परिवार माती कोई उपस्तीत होई तो पुझी शीने माल्यार परण करवा निविदन करी शी रमेज भाई धड़ूख परिवार जमना परिवार एक जन कोई उपस्तीत होई तो जड़ती मन्चस्तती अने पुझी पासी दामोजर लाजी महराश्वीने माल्यार पण करी अने आपने उस्वागेत व्यदन करशे जड़प्ती मन्चस्त सवासवने निव्यदन आपने सव ताड़ियोना गड़गडा ती एक्सरने वधावी जेगोश करशू बोलो शिवल्लभा दीश्य की शिदा मोजरलाल जी प्यारे की एजी ते आकथा बंडप्मा बिराजीत आपना जे श्टात्मज पुझे-पास्षी हरी राईजी मोटएशी ने मल्यार पण करवा हूं निलस्वाईधाडूक परिवार कथा शत्रना मुख्यमनों थेवा निलेशबाई धडूक परिवार इमने पढ़ निवेधन करिश कि बहु अद्भूत मंदोरत सिद्ध थेरों चे गुंडल नगरी ना वैश्टों जनो बोलो शिव अल्लभा दीश की जै यह अद्भूत अने दिव्य मंदोरत अने पाचार शिव अल्लभना मदूर शी मुखें कथाकार कथाकरे अने शिव अल्लभ आचारे तो अने आचारे पीठ परती यारे कथानू रस्पान थत्तु एक यारे केनू महत्म्य अने नू आनन्द बने बेवडाई जतो होई शे एज प्रकारे आ कथा मंदप मा जिमना मध्यम थी अपने आ दिव्य सत्संग नू शोवण पान करवानाची एवा पुझेशी ना द्विती आज मज लिएर पन करी आपना सौ वती स्वागत ब्युद रसाते दन्दृत मन्दा न कर्शे एज आ जो शी वल्लभादी शाकी जै शी भागवत भगवान की अने आज निया धर्मस अवादा सौथी नाना अचरेवा पुझेशी वरणाजी जिमाह दाईशी ने पन मालियार पन मते हुं मंदरती परिवारे नियुदन करी शी बोलो शी वल्लभादी शाकी जाये सुन्दर मैं अपने कहुए प्रकारे खरेकर गुंडला जे गुकुल्यू बिनुछ है ता के जे नगरी मा शी वल्लभ बिराजे वल्लभ नुँप्रवेश्ठ थाए वल्लभ नुँआ अगमन थाए पधार्वू थाए आपवाप गुकुल्यू बनतु उयचे नेवू गुकुल्यू बनेलू आ गुंडल गाम अजे बग्वेर चरणारविन्ती आचारेवरों चरणारविन्ती 845 तुछ पुनित पावन आ आ सोसाइटी तो छेज और आचारेवरों ना चरणास प्रश्टी पावन् पवित्र बनी रही छे अने ए पावन पवित्र नग्रीमा पुझेशी जारे पधार्याची तेरे आपनी पुरुष्मृती ताके गौंडल नगरी साथे आपनों 25 वर्ष पुरुवनों पुझेपाद गुस्वामिशी दामुदेलाजी महराश्ची नातो रहो छे आपनों आचारत्तों जारे आप परिवार्थी सव पहला सवराष्टमा बिर्याजोनु आपे जारे नकी केरू तरे प्रत्थम नगरी गौंडल आपे पसंद करी पावन करेली अने पुना लगबक 25 वदू वर्ष वे फरी शी गोविंद कुझे हवेली ना मध्यमती आप वो विठल भाई दडूक पस्तिति आपने सवर्ण करिये शी विठल भाई दडूक इसरे गोकुल ना भूप भूप अटले राज्या आपना स्रीनाज जी जैने आपने इस्टा देवतर के वहिष्टन संप्रदाई माने चे यहनी आ वलब देव वलब कूल सेवा करे चे त्रण वरस पेला आपने आया सुन्दर हवेली बनावानू किजेलू सुन्दर मदानी जगिया पसंद करी पान कुद्रती कोरोना कारिने इसाबे आपनू आ जे हवेलीनू निर्वान कारिया चे इथोडूक विलम मा थियू पुजेपास हरीराईजी मोदेशिये किदू के अवे आपने आकाम जड़पती उपाडवानू चे तो यहनी आगिया नूसार आकाम आपने चड़पती उपाडवानू चे बदाए तन्मन थे इमा सहयो गापपानों चे यहनी समीती आया कायमी कारेय रत रिया चे अने पात आपने ये पन सरच छे के गोकुल मा गोंडल मा कोई द्वारकादिस नी अवेली नसी अने द्वारकादिस प्रभूचे ने ये निजी स्वरूप ना बालकृषनलाल जी ना सेविय स्वरूप छे अने जे काकरोली मा बीराज छे येवु सुंदर चतुर्भूज सरूप आपन इतले ये येवना प्रारम बेज अवेली ना पूर्वेज आ सुंदर मजानी एनना स्वरूप आपने एक्रुष्ण कथा मृत कथा राखे ली छे हजी तो आ शारूप छे जारे पाटोषो था है त्यारे आपने आँने आखा गोंडल ने बोलावी आने भवियाति भविया म जो अने काले थी आपने एक काम करवानु छे के गोंडल मा थी बद्धा वधुमा वधु भगवधियो आ वलपकुन ना सो मुखनी वाने नो लाभले वावे यह वू आपने बजाय प्रचार करवानु छे यह वू नथी क्या कंपाउंडोल लान अद्भेसे प्रविन भाई र जान राके बजाए भड़ी लोने नो बेशन एना मटे पासा सो सो फनो में कई दिदू छे अजले यह ने आया बेश्वानी विवस्ता छे अजले यह बदाय जान राके अने वधुम वधुम वधु विष्ण वो आवी जाय एनी आपने कालजी राखवानी छे दरोज कथा आपने बड़ क दोग्तिता गिया जाए कर दोगेगा आपने पासथया जाए 2-1-3-2-0-2-4-2-3-0-3-2-1-8-2-0-4-3-0-4-1-2-3-2-1-2-1-4-2-2-1-2-1-2-1-2-3-2-2-1-3-1-2-4-3-2-1-3-1-2-2-1-2-1-2-1-2-1-2-2-2-1-2-1-1-2-2-3-2-1-2-5-1-2-1-2-1.1-2- जह जह आवे ने यह पेला आपने आवीद गोठवाई जावानु और अन्य बद्धाय से ने लाब लेवानु छे ये केवद छे के सरीता चाली भरपूर तरीसो बेठो तीरे नो पीजो नीर तो सरीता भीता रिशुव करें तो ठाको जी वलपकुर आपनी सनमुक आईवा छे आपनी सामें अन्य आपने जो बानिनो लाब लेवान तो एमाशू करूँ अन्य बद्धाय ध्यान लाखान है अटले बद्धाय समय सर्खास आवी जावानु और वलपकुर्णी वधुम अधुवानिनो आपने लाब लेवानु छे अश्री वलबाधी सकी जे अवे उँ व प्राचीन भगवदी छे अने पुझेसी ना आंतरंग भगवदीयों माना एक छे जुना स्वर्णों वागोली नाप्षिमाने बिराजीत ताने वचन बद्ध थैंडे गोंडल लांगने शी गोविंदुकुंज हवेलों निर्मान थे रूच आपने ताडियों लां गड़ग अगल क्रम शुरू करिये पुर्वे नानी नानी बेतन कथा संबंधी चर्चा विठल भाए पड़मना कयू अने अशोग भाए पन वधाई आपी के साड़ा आठ वागे रात्री काली सत्त्रेटला मते के जम्मी परवारी न आपने आनंती सत्संग करी शकिये कांके पेगड अनंद आपे चे एक दाच दिवस्तों सत्संग ने आपे शुक्त विशेश्क्रपा विचारी ने रात्री काली ना सियाड़ों अजी बेस्तों चे थंडी ती गवरासों नहीं शी वल्लब विराजे सित्यां के ठंडी प्रविशकरीज ना शक्या एटले थंडी नी परवा क आपना बाल को ने दिखशा पाविशको चो श्रिंधие घ्रर्वियों सोल्ट में चół प्रत्यक्र इय बहुत वैंधर आपना पधर्यान स्यों प्रत्यक्लण एको आपना 및शिजुनों आपना खरावरे श्रिंधीनी विवस्था प्रमाणे क्यारू पधर्यानी सूचना और कार्यास वे मल शे lights साथे साथे एक विशेस सुयोग आ कथा सत्र जे समीति द्वारा आयोजीद थेवू छे एमने एवी भावनाते के सेलिब्रिटीज एटले मोटा लोकोने साव याद करे पण व्रद्धाश्रम मा वस्ता मात्रू हो जे खुबज वरिष्ट वईना अचे आने जेमने कोई लाव संग शोवण पान करी पाचा पोंच आडवा विर्पूर यही विवस्ता करवा मावीच आपने तालियोना गिला आतिया व्यवस्ताने वदाविये एज साचा आ कथा म्रत्ना शोता हो छे तो आब दी व्यवस्तावने अपने शोवण करी अने आगल वद्ता पुर्वे आज नी आ सभामा सवती नानी वैना एवा तिरंजी वोसाभी गोस्वामी स्री व्रजादीश जी महोदैशी बराजे छे काकाशी नी आपशी नी दादाशी नी आग्या छे क्या आपना वचनाम्रत्शी आजनो आ सत्संक सत्रा प्रारम करिये आपनों हलवो परिच्यापू व्रजादीश जी आपनों नाम छे शी दामदलाल जी मारा शीना आप पौत्र अने जमना मदूर शीमुके आपने कथा शोणपान करवाना छे येवा शी दर्शन कुबार जी महोदैशी ना आप जेश्ट पुत्र एटले के आत्म जेवा शी ब्रद्यादीश जी बिराजी इच्छे त्यारे आपने विनंती करशो आपना वतना म्रतों सवन करवा माटे आपनों विशेश परिचे आप शीवाना ग्रहन आचरे हो अनी साथराते बहुतिक विद्या आप मिडियम इंगलिश्मा प्राप्त करी रहा चे अने शास्त्र ग अने विंती करिये पुझपासी ब्रेद्यादीश जी महोदैशी ने शीगुसाइजी परम दयाल की जै शीगोपाला प्यारे की जै शीगराज धरन की जै श्याम सुंदर्श्यमने महारानी की जै सच्चिदानन्दरूपाय विश्वत्पत्यादिहे तवे तापत्रय विनाशाय शीक्रिष्नाय वयम्नमा नमो भगवते तस्मै क्रिष्नायाद भुतकर्मने लूपनाम विभेदेना जगत्कृडतियो यता यस्यानुकंपावशतसुदुलपं मानुष्यमाप्तं परमस्यपुंसह सरवार्तदं दीन दयालुमेकं गोपाललालं शरणं प्रपत्ये अत्रहे विराजमान परम्पुज्य ताजी एवं बड़े दादाजी एवं पित्रचरण के चर्नार विनमे दन्मित प्रणाम करता हूं और उपस्तित आप सब वर्ष्नवरत श्रिगोविन कुण जवेली भूमी पूजन के अवसर पर दश्मसकंद के अंतरगत हम सब यहां पे कृष्न कताम रुथ श्रवन करने के लिए एक अत्रित हुमे हैं यह दश्मसकंद के अंतरगत प्रभू की निरोध लीला का वर्णन किया है और श्रियाचाय चरणने यह निरोध राजा दुबे एवं मादव दुबे को समझाया उनको उपदेश दिया राजा दुबे और मादव दुबे लीला में श्री ललीदा जी की सकी राजा दुबे को नाम कुंजरी और मादव दुबे को नाम रसालिकार रस के पल में अली तो ये दोनों एक साचोरा ब्राह्मन के वहां पर प्रगटें और इनके जो माता पिता थे वो मरियादा मारगी रीती से ठाकूर जी की सेवा करते साधू संद जो आते उनको खाए बिना जावे नहीं देते तो वाके बाद ऐसे करते करते उन दोनों के माता पिता बिमार हो गए फिर उन दोन भाईया इनको कही राजा दुबे और मादो दुबे को कि हमको दवार का स्री रंचोर जी के दर्शन को ले जाओ तब राजा दुबे और मादो दुबे अपने माता पिता के साथ दवार का आए और वहां पर रंचोर जी के दर्शन किये जैसे रणशोर जी के दर्शन किये उनके माता पिता की देह छुटी को तो फिर राजा दुबे और मादो दुबे को सूतक लगो और वहाँ पर रणशोर जी के मंदिर के आगे वहाँ पर बैठे रहते और जो आओ जाओ के जो लोगन थे उनसे पूछते रहते कि यहां पर कोई सत्संग चल रहो है बार कोई मारता कर कथा चल रही है तो हम श्रबन कर वे जाने तो एक वहिष्ण वायो और वाने कई कि श्याचायर जी महाप्रभू द्वार का पथा देह और सुन्दर भागवत जी पे दश्मसकंद पे कथा करते हैं तो तुम मेरे साथ तीसरे पर हर चल लियो तब राजा दुबे और मादो दुबे वो वश्णों के साथ गए और वहाँ पे आचायर चरण श्याचायर जी दश्मसकंद पे आप कथा कर रहे थे आग्या कर रहे थे और राजा दुबे और मादो दुबे दूर बैटके श्रवन कर रहे थे तो श्याचाय शरण ने कही कि तुम लोग दूर क्यों बैठे हो, पास में आओ तब राजा दुबे ने कही कि हमको सूतक है याली ये दूर बैठे है तब आजाय शरण ने आग्या करी कि हमारे लिए तुम सदा ही शुद्ध हो, पास में आओ, तब प्रसन हो के राजा दुबे और मादो दुबे शाचाय चरण के पास में आए और शाचाय चरण ने आग्या करी कि तुम दो दोन को नाम का है तब राजा दुबे और मादो दुबे न गई कि मेरो नाम राजा दुबे और मेरे छोटो भाई मादो दुबे और श्री आचाय चरण तो पहले से ही जान गए थे कि ये दोनों देवी जीव हैं और राजाए दुबे और माधोदुबे ने भी बिन्ती करी कि अभी तो हमको सूतक लगे हो है नहीं तो हमारों बहुत बंत होगे हम आपकी सेवा करें आपके सेवक बने हो तो शयाचाय चरण ने आ गया करी जब सूतक बिते तब सेवा करवे आ जही हो ब्रह्म समन्द लीजो तब तक हम यहाँ पे हैं तो ऐसे सूतक चरण बीते और ग्यारमे दिइन जब वहस्नान करके शयाचाय चरण के पास आ है और श्याचाय चरण ने उनको ब्रह्म समन दियो और आग्य करी कि सब जगर सुमन हटा के निरोध पुरवग श्ठाकुर जी की सेवा करी तब राजा दुबे और माधो दुबे ने विंती करी कि जराज निरोध का होवे निरोध को स्वरूप का है तब श्याचाय चरण ने निरोध लक्षन गरंथ की रचना करके उनको पाठ करवायो और निरोध को स्वरूप बताए श्याचाय चरण आग्या कर रहे हैं निरोध लक्षन गरंथ में कि निरोध यानी क्या निरोध यानी प्रपंज की विस्म्रती जैसे खाते पीते सोते जगते उठते बैठते हर समय शिठाकुर जी का स्परण करते रहें उसका नाम है निरोध यह निरोध शिठाकुर जी की सेवा करने से एवं सर्वबस्तु समरपन करने से यह सिद्ध होता है तो जैसे शे आचाय चरण की कृपा से वो दुनों भाईयन को निरोध सिधुओ तो ऐसी ही मंगल भावना के साथ हम सबन को भी शे आचाय चरण की कृपा से निरोध सिधुओ और हम भी यह कृष्ण कतामरुत को ध्यान से श्रवन करें यही मंगल भावना के साथ मैं अपनी वानी कुष्या चाय चरन के चरनार भी में समर्पित करूं श्री वल्लबादी शकी जै श्री गुसाई जी परंदयाल की जै बोलो शी ब्रजाद बीब जी वहो दई की जाय खुब जब अद्भूत वल्लब जी के ग्रह में सबी वल्लब रूप बधा अगनी स्वरूप चे कोई ने नियुन दिक न गणी शकाई अद्भूत रिते आपना अपना बच्ताम रोतों नेतालियों ना गड़ गड़ारती वद अविये अस्खली त रिते राजा दूबे अने माधो दूबे नी 84-52 कथा द्वारा निरोध के रिते सिद्ध थाई निरोध लक्षन ग्रंथनू माप्रोजी के रिते प्रचार प्रसार अने प्रकटित कर्यों एक कथा दारा अपने आपसिमाने बोधु कर्यों आजना आ सत्रमा जारे कथा प्रारंब थवा जेरी चे जिमनी सन्नी धी आ गोंडली वैसो शर्षिदे निरम्मे स्प्राप्ट थवा नी चे एवा पुझेपाद गोस्वामे शी दामोदर लाली महराशी पड़ादनी आ धर्वसभामा बिराजी चे अपना शी चोड़ो मा सास्टांग दंडवत्म दांगी का करा होता अपने विंति करिये है विबोहो अपना रदे द्वारा अपना आशिरवचन नोतिय महरा करणों ने पावन करो पुझेपाद शी दामोदर लाली महराशी शीब्वाद धीश की स्री गुसाइंजी परमदयाल की स्री शाम सुंदर शी अमने महराणी की शी गिऱाज धरन की शी गोवर धनाद की शी गोपाल लाल प्यारे की शी द्वारकाद धीश की बलो गौ माता की जै धेयं सदा परिभवग्नम अभिष्ट दोहं तीर्थास्पदं शिव विरंचिनुतं शरण्यं ब्रत्यार्थिहं प्रणत पाल भवाप्ति पोतं वंदे महा पुरुषते चरणार विंदं सच्चिदानन्दरूपाय विश्वत्पत्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय स्रीक्रष्णाय वयम्नुमह निस्साधन जनोत्धार करण प्रकटी कृतह गोकुलेश स्वरुपह स्रीवल्लभशर नम्ममा पुष्टि मार्गिय सर्वग्य करुणार सपूरित स्रेष्ट पलप्रदाताच तस्मै स्रीकुरवे नम्मा नमो भगवते तस्मै कृष्टनायाद भुतकर्मने रूपनाम विभेदेन जगत क्रीडत योवियतः उपस्थिर मंचासेन चिराईश्यमान घरीराईजी महुदेच व्यासासान उपर विराजमान चिराईश्यमान गुवर्धनेश जी महुदेच चिराईश्यमान बालाचार्य रुजाधीश जी महुदेच श्री गुविनकुन्ज हवेलीना शक्रिय उस्साही सेवाभावी वेश्णव्रंद तथा गोंडलना अन्य आजुब आजुब सुरत थी आवेला रेक वल्लभिय वश्णव्रंद खुबज आनन्दने प्रसंतानों आवसर छे अमारा पित्रचरण परंपुज्य गोष्वामी श्री गुविनलाज्जी महराश्री इमना मंगल नाम थी गोविन्द कुझ हवेली नू भुमी पुजन ना मंगल अवसरे शीमद भागवद दस्मसकंध कथामृत नू रस्पान करवानू अपरम अलोकिक लावो वेश्णवोंने मलवानू छे अमारा पित्रचरण श्री गोविनलाज्जी महराश्री वर्षो पहला अहीं गोंडल मा आप विराज्जता गोंडलनी आजिवाज्जोनी वेश्णव स्रष्टी ने आप संप्रदाईनू सिक्षन आपता भगवत करपाथी अमेपान पच्शीस वर्ष पूर्व नहीं गोंडल माज्ज। दस वरस अहीं हमें भिराजया परन्तु पुनह फरी अमारा गोपाल प्रभुना परम अनुग्रह थी अमारा पित्रचरण ना परम अनुग्रह थी अमारा गुरुवर्य तात्यचरण स्री कुशुतम लाल जी महराश्री ना अपार अनुग्रह थी पुनह गोंडल मा आवानु थेई रहुँ छे ते माटे आ पांच तारिखे गोविंद कुञ्ज हवेली नू भुमी पुजन थवानु थे तेनों प्रचार देश और विदेशों मां खुबज भविरिते करवामां आवी रहुँ छे अने वेश्णों ना रदे मां एव उस्साहा पण छे कि आ एरिया मां पुष्टी भक्ति मारगनू एक आज्यात्मिक आजि देविक स्थान निर्मान थाए जेथी वेश्णों ने दर्शननों सेवानों आउसर प्राप्त थतो रहे आजी आवश्चक्ता छे कि दरेख वेश्णों समाज संगठित बने एकत्रित थाए अवा अध्यात्मिक आने आधि देविक कारे माटे सक्रिय बनीने तन मन धन्ती जोडाईने आ कारे निर्मान करवामा पुण सहयोगा पे अमें तो एम विचारिये चीए कि जल्दी थी जल्दी भुमी कोजन पस्चात गोईंद कोज हवेली नुकार प्रारंब थाई जाई हवेली निर्मान थेई जाई प्रभु पधारे औने आईनी बधी स्रश्टी ने दशन औने सिवानों लावापे दरेक वेष्टवना मनमा पन एज आतुर्ता छे कि हमें पन जवाह वेली एक सिद्धी जाई तो घणा वेष्टव मारी पास से आवेष्ट भी हमें तंथी मन थी बधिरिते सक्रे रुप्ती जोडाई सुंँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ एज विचारे छे ने हूँ पन जोईये वेश्णवने सूजुए सेवा तंथी सेवा मन्थी सेवा धन्थी सेवा ओई पन रिते सेवा नो अवसरमने जीवनमा मल्या करे एज भावना वेश्णवना मनमा रहे छे आपुष्टी भक्ति मार्ग आसने नो मार्ग समर्पन नो मार्ग सेवा नो मार्ग छे सेवा बिना जीवन ब्रथा है पहले सेवा है फिर कथा है दरेक वेश्णवने सेवा मा भाव केविरी ते उत्पन थाए सेवा नो ग्नान केविरी ते उत्पन थाए ते मा त्या कथा कि ज प्रभुनी लिलामा प्रभुनी लिलाना चिंदनमा आपनों मन लागे लू रहे एज जुए धरीक वैश्ण वैज विचारे क्या संसार नी अंदर तो हमें रचया पचया चीए कामकास तो करताज रही चीए आजीवन करवानू छे पर तो साथे साथे आ देह धर्मनी साथे साथे हमने हमारा पोताना आत्म धर्मनू पर चिंदन करवानू छे देह धर्मनी साथे तो संसार नू कार्य आपड़े करिये चीए पर आत्म धर्मनी साथे भगवद कार्य आपड़े करिये भगवत सेवा शत संग भगवत समर्णभ भगवत गुणगान धीआ वा अंदके घैत besl verschni क्यों हो trilogy जे माता पिता ने संफदायनों उडान होईछे तो एक पूता ना बालकों ने पन संफदायनों उडान प्राप्त करावें churches पर जेने गनान प्राप्त नथी होतो तुम एकनान केवी लेते प्राप्त करावे आजे जो दस वरस्त है हमारे सुरतमा स्री पुष्टीधाम हवेले दो निर्मान थे अनेक प्रवृत्यों हमारी चाली रही छे बालको माटे पाट साला चाले छे महिलाव माटे सत्संग मंदल चाले चे पुर्शो माटे पन सत्संग मंदल चाले चे नित्य सेवा, सत्संग, दर्शन, वचनामर्त एनो लाब दरेक वेश्टमने मली जिरेव चे एवुज अमेवु विचारी रहा ची कहीं गौंडल मापन जहरे गोविंद कुझ हवे लिदों दिर्मान थे जाए तो हिया पने वह अलेक अनेक प्रवर्तियों संप्रदाई नी प्रिचार प्रसार नी चालती जी रहे बालको माँ संस्कारों मलता रहे युवानों नी अंदर नवु जागृती आवे महिला मंडल एकत्रित थाए पुर्ष वर्ग पन एकत्रित थाए आजे आवश्चक्ता छे संगे शक्ती कल युगे क्या कल युग नी अंदर आपड़े एकत्रित थाईने बधा रहिये वेश्टों समाज एकत्रित थाईने रहिये आजे पूरा वर्ड नी अंदर आखा विश्व नी अंदर सौथी वधारे स्रष्टी होए तो आपना वल्लब संप्रदाई नी स्रष्टी छे भगवत करपाधी तो मने बधी जग्याई जवानों अउसर मलेच छे जोयू पन छे न विशेश करिने जोयू छे कि वधारे स्रष्टी अने भाव अने प्रेम जिया गोंडल नी अंदर वेश्व नी अंदर छे जारतियम ने वधाई मली कि गोंडल नी अंदर गोविंद कुझ हवेली नु निर्मान थवानू छे वेश्व नोमा आनंद थे गयो कि ए हवेली एवी कि जहां सिक्षन और संस्कार वेश्टों ना बालकवने पन मले नहें तो आज ना समय मा तो दुस्चं क्षणे लागी रहू छे जहां सत्संग ना मले तो त्यां दुस्चंग लागी जाए सेवा ना होय तो भिमुखता थेई जाए प्रजां सेवा मले सचंग मले तो सानित्य प्राप्ट थाई सन्मुक्ता प्राप्ट थाई सारा संसकारु आपने मले आजी आवस्चर्था छे अपड़ा व्यश्ट्वों संप्रदाई मा युवानों मा बालकों मा धरेक जन्र अंदर पुष्टिव संप्रदाईना वल्लप स संप्रदाय ना संप्रदाय ना संस्कारों नी आवश्षक्ता छे अन ए मले छे अभी हवेलियो द्वारा कि जह आपो वेश्टनों समाजे कत्रित थाई छे अन एना माटे अमारा दुतियात्म स्री गुवर्दनेश जी उरा विश्वनी अंदर वल्लब संप्रदाय ना प्रचार प्रसार करवा अमाटे ने पुष्टी धर्मनी प्ताकाने लेहरा लेहरावाना माटे अनेक विश्वय उपर कथा प्रबचर नवादी करे छे नमारा युवा चार्य स्री हरिराई जी महोदे के जेमनी अंदर विश्वन्दर कारे शक्ती भेश्टों ने युवानों ने कत्रित करवानी प्रज्यात्रा अधी उपाडवानी अवेलियाधी सिद्ध करवानी आब दी दानकडू काम नथी एकले हाते थाई नहीं पर एविल्टे येमने कारे करे छे कि बधा युवा वर्ग एकत्रित थही जाई छे अनि आ कारे करवा माटे तक्पर बनी जाई छे जेनु पर मैं जुईर्य हा चीए तो एमने पहर्ण भुरिषा आशिर्वाद चे गोवर्दNेशীस ची ने विशेसकरीवे आ कारी करवाना माटे गोविंद कोईजे हवेलीदैों निर्मान करवाना माटे तननी पन आवस्टक्ता छे मननी पन आवस्टक्ता अने आजना समय मां धननी पन आवस्टक्ता छे तो जे जे वेश्णवे आ कारे करवाना माटे पोताना देवी द्रवेनों विनियोग कराएवो छे अतो केटली क्रपा महाप्रभुजी गुसाइजी नी थाई होए आपनी आ देवी संपति ने भगवद कारे मां आपने विनियोग करावी शक्ये छिए अने भागेशाली छे वेश्णव कि जैने आ गोविद कोजे दिर्मान करवान अमटे पोड़ता ने देवी संपति ने विनियोग करावी छे जमने भूरी शह साधवाद ने आशिरवाद हमें आपिये छिए अने पोटे पन आगर पोटाना सहयोगी पोटाना आत्मिये जनोने पन कहीने पन विशेश आ कारे करता रहवानू छे कियमके आप ब्रहद कारिये छे अने ब्रहद कारिक करवान माते बधानू संगठन बहुज आवश्चक छे अने बधा वेश्टों मडिने अहीं तो आपत्रिका मां एक एक कीइटनी सेवा घना वेश्टनों के हम्याकी हवेली निर्बान करी में के एम नहीं हमार तो बधा वेश्टों नो सहयोगन प्रेम भाव जोईये छे तो एक एक कीइटनी सेवा पन जो वेश्टनों करसे तो एनी देवी संपत्ती जे छे ए भगवद कारी मां विन्यों के थसे अजी सो एक लाख रुपिया पन होए और एमा तो जो दस अजार पन विन्यों के करावी दे तो बिजा बधा देवी संपत्ती सुद्ध थे जाई छे तननी सुध्धी मननी सुध्धी अने धननी सुध्धी तननी सुध्धी स्थान थी छे मननी सुध्धी भगवत नाम थी छे अने धननी सुध्धी आलोकिक कार्यमा पोताना देवी धन्ने विन्योग करावमा धननी सुध्धी छे तो आज देवी द्रव्य जे कही करो पसंत आती करो उदारत आती करो आजे वेश्णों हमारी पासे आवे छे दन्वत प्रणाम करे करपाना तमने आशिर्वाद आपो आशिर्वाद आपो आशिर्वाद आपो आशिर्वाद आपी छे आशिर्वाद नो मिनिंग तो तमने जा आ यह आई यह व्रद्धी थाओँ。 शुद्ध सब्धचे श्री यह लक्ष्मी, तम्ये लक्ष्णिवाँ धनवाँ तम्ये बनो, वाओ यह वह वन्ष्णि व्रद्धी थाओँ. अने दो एटले तमाई दान करवामा आगर रहो लोभी न बनो उदार बनो एनो अर्थ थाई छे आशिर्वाद तो ए आशिर्वाद आपने मले छे कि जेनाती आपनो मन धन भधू पवित्र बनतू जाई छे आको परिवार वेश्णों बनतो जाई छे तो आ भगवद कारेमा अधिक जे अधिक वेश्णों जोडाई अने आ गोविंद कुझ नी हवेली जे नाम थी छे कुझ छे अपड़ा पुष्ट्री भक्ति मार्गमा अनेक कुझ जो छे व्रज्यात्रा करवा जाओ तमने ख्याल अनेक कुझ निकुझ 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 नव निकुझ अने ए मानव जीवनने शांती त्यारेज मलेचे कि जार भगवानना चड़नार्विदमारीने वैसी जाए वापुष्ट्रीमार कि स्थानमारीने वैसी जाए ध्यान अने धेईने ध्रड करीने भगवत नाम ले सरोतमजिना पाठ करे सत संग करे दर्षन करे तो इने मननी शांती मले छे अने मनने शांती नुक मुख्य हेतु छे भगवत नाम भगवत सेवा भगवत दर्शन भगवत सत्संग के जेना थी आपणा मनने शांती मले आपणू मन शांत थाए सारा विचारो आवता थाए सारू कारे करवानू आपणने मन्थतु जाए विशेश वधारे आपने ची कृष्ण कथाम्रतनों रस्पान करवानू छे, कृष्ण जनम पन करवानू छे, कृष्ण लिलानों आनंद प्राप्त करवानू छे, पर अधिक दे अधिक वैश्ट नवू आ कृष्ण कथाम्रतनी अंदर स्रवन करवान माटे आव जो, बीजाने पन लाव जो, औ आ भगवदेकारी करवाना माटे पून रूप्ती सहकार ने सेवा करजो बस एवी अलोकिक मती भावना धरेक वेश्टों नी बने एध भात ने शी महाप्रभुजिना युगल चरणा अरे मिन्दमा विरिंदी करी ने मारा वाग कुष्पों नहें समर्पित करूछु तोलो श वल्लाभा धीश की जैश्टों निपावन सन्नी दियने आश्रमाई निश्यामा अदिविया सत्संग सत्रनु आउजन साथे साथे गोविंद कुझ हवेली नू निर्मान थवाजे रूशे वा आचारे बरे पुझिपार गोश्वावेशिदामो देलाजी महाराश्षी आचारे नू करतवियज जीवने पोशन आपपनुछे धर्म भक्तितर प्रवण करवानू अने डिवे रिते गोविंद कुझ हवेली ना निर्मानती गोंडलनी आधरती पर कैई रिते डिवे सत्संग अने संस्कार सिंचन थवानुछे एनी अदबूत आशिर्वेचन आप अने पुना आपना शी चर्णों मा सास्टांग दंदोत वन्ना करिये है विबहो निरंदर आप अहीं गोंडलन नगरीमा बिराजी त्री ना मारू भाव पोश्यन करों खुब-खुब आपना प्रती आभार अहु भाव प्रगेट करिये छिए धन्यवाद बाद कथाकर मागल प्रारंब करिये पुर्वे आप शिमार जाग्या करी अपनना पतन योगदान एक इट स्वरूंपे पन आप आप निर्मान वाईश्णोनी पंद सेवा निर्मान मा लिवामा विरी छे नमाट आपे बेश्टित करिजे मामणा पड़े भगवत कथा नी चर्चावी के शी मापवरुजना चोरासी सिवोकम तो हजारो वैश्णोने आपे दिक्षा ब्रह्मसम्मन दिक्षा आपी छे पनेमा चो चुरासी बस्तो बावन नी शेणी माटे 11,000 रुपया हवेली निर्माण मा भेट करना ने 84 बस्तो बावन नी शेणी साथे चित्र जी प्रदान करी आप शिमान द्वारा उपण न उढ़ाडी अने सन्मानित आज मंच परुपर्ति करवा मा आविर्या चे अने एज प्रकारे 51,000 रुपया आ मंदी निर्माण मा भेट करना ने 252 विस्तो बावन नी उपादी साथे शी गुसाईजी प्रभुचरान सी गुसाईजी नू तैल चित्र स्मृति शरुपयार पन करी आप शिमान द्वारा उपण न तुरुपया आश्क्रवात प्रदान तवाराचे पहला पांच भगोदियोना जे नामो प्राप्ण थेचे यमनाउन नामो चार करी अने सव पहला आजे ने सन्मानित करोन अपड़ उक्रम करीशिए आक्रम ने आपने तालियोना गटगाल आत्ती वदाऊशू शी आचारी चरण नू तैल चित्र प्राप्त करी अने आपना शिर्वात ग्रहन करशे शी गोविंद भाई रती भाई सवाणी बोलो शिवल्लभादी शकी अग्यार हजार रुप्या भेटा पी अने गोविंद कुझ हवेली ना निर्मान दी एक इट आप प्रदान करीशे कोचो ने भूमी पुजन ना पांच तारिख ना दिव से एज भग्विंद ना आते एक इट पन एट पन भूमी पुजन मा मुकवा माँटे आप शिमन्दवरा अग्या करवामावी चे तो ए वैश्टों एपन लावो प्राप्त से कि भूमी पुजन ना दिव से अग्यार हजार प्रदान करना वैश्टों ना हाते भुमी पूजन मा एक हीट पनमुकवा मा आउशे। अग्यार हेजार चोरासी बस्तों बावन्नी श्रेडिमां चोरासी वैश्णों श्रेडिमां परम्भगवदीशी किरणबेन राजानी इमना प्रतिनीदी स्वरूपे अशोग भाई राई चूरा खास राज कोड़ती आवाचे आपने ताडियोना गडगारती आख शन अग्यार हेजार रुपन योगदान आ हवेली निर्माण मा करीना आप चोरासी वैश्णों श्रेडिमां अपना नाम जंकेत करावी शको छो एज प्रकारे बस्तों बावन वैश्णों श्रेडिमां जमने 500 रूपया मंदिर निर्माण मा भेट करी छे एवा डोक्टर सचीन धडूक अने डॉक्टर स्नेहल धडूक अब बन्ने मानुभावने निविदनकरिष्क मंचस्तता से डॉक्टर सचीन धडूक अने डॉक्टर स्नेहल धडूक अब बन्ने मानुभाव बगवदियों मंचस्तताई पुजिशी ना आशिवरात प्राप्ति करशे आपने ताड योना गड़गार तेमनी सेवाने बदाविये बोलो सुखिसाय जी परमधयाल की शीभागवता भगवादा की शीवल्लभादीश्य की ये जी ते बसो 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 बावन वैश्णों नी शैनि माई कवन सुरुप्यानी बेट सा थे सुरेश भाई खानपरा परिवार के पुझेशी ने दनवद साथे अपना वदस हसते रखोचरहन सिगुसाईजी नूं देले चित्र पराप्त करी बोलो शीवल्लभादीशकी उपरना zucchini आशिमान दने तेले चित्र आज प्रकारे अनेक भगवदियो आ गोविंद कुझ हवेली ना निर्माण मा पोतानु योगदान आप्शिमाने करुए प्रकारे तन मन धन्ती सेवा मत्र धन्ती साई जरूरी नेती तनु वित्त जा शी गुसाइट सिमाप्रुजी आग्या करी चे तनु वित्त जा कहीं पन प्रकारनी सेवा भगवदियो आने भगवद सेवा करी शके छे एज प्रकारे एक विशेश भगवदियो जमने प्राग जीबाई गामी गुझनाट टायर्स आजी करदा संव संयोग वह सेवा उपस्तित नतीरे शे क्या पन एमनी पन सेवा नी आपन प्रकारे नित्य जे बगवदियो ना आ प्रकार ना योगदान प्राप्त सेवा ने चोरासी ने बस्तु बाउन वैस्वा निशेणी साथे अप्षिवान ना रोजे रोज आशिवा दरिती प्राप्त थोशे आवो ससंग प्रती आपने प्रयाण करिये मैं आपने कईवा प्रकारे आचारे बरियोना शीमुखे बगवद ससंग कताकार ज्यारे बगवत कता करें बेशक ना हइये पन गठीकार बधिया के अमीनादर्दी मा स्तापीत ना होई ये कैके आरे ससंग मा प्रवण थे नषके पन आचारे सीमुखे जे वाक्त परती चे यहां ना शी मुके जयर बगोट सच्छंग शवन थत्व तो ते नुएक माधूरिया अलग सपुटी थत्व जे शी दर्शन को माजी मोदैशी ना अनेक सच्छंग सत्रों माद बुद्कार माँ अपना बेत्रन सच्छंगों मन्च संचालन करवानों पर मने सुयोग प्राप् जमां वैश्णों ने शी महाप्रोजिना स्वरूपनों दर्शन थत्व तो एवा कोटा बिराजीत पुझपाद गोश्वामेशी पुर्शुत्रम लाली बाराशी नों सेवक होवानों हूं आगरना सेवक सात्य गवरवानों भोवुचु अपने वाद करिये प्रकारे पुझशिनों हडवो परीचे ले पछी आपने आकथा प्रती प्राण करिये समय खूपते होचे माप्रोजी ना वलसर जो ओन ये आपने शेणी आईये तो शी माप्रोजी सी गुसाई जी इमना सात लाल अन्य अजे प्रोफ्तमान बाल को आपनी वईना ये बूतल पर लगबग बजा सत्तर मी करभार मी पेड़ीना वंसजो चे प्रकारे शी ओन्येर पन आपनी सत्तर मी पेड़ीना न वंसजो न जे शुरूपे बूतल पर बिराजी इख है सी गुसाई जीना चट्टा लाल सी रेदुना जीना परिवार ना चट्ठा घर ना बालक तरिके आप शी बन गुतल पर बिराजी चे एथी आगण आपने आज थी दोडसो बसो वर्स पाचर जईए तो रमण प्रभूशी गोकुलेश मसरामास रमणेश जीनू ब्रहद नाम आचारिवरों मा जेने मारतंड आचारिय के भाई एवा शी आचारिवरे ना परिवार मा शी घंशाम लाल जी माराशी दामोदर लाल माराशी वा बेप्राचिन आचारिय प्रवरों नाम अपना मुखे सेजे हावे मत्रा ना ब्याचार वर्यो रमण प्रभूशी गोकुलेश ना वनस जमा गोकुलेश जीना वनस नू पर एक सुंदर मजानू आपना परिवार सातिनो नातों छे कि गोकुलाजी नी आपे स्विकारी एसमे थी गोकुलाजी ना वनस नू तिलक आगरमा दंडी वगनू मातर बेदांडीनू यू मार्ग जे तिलक आपना संप्रदादीनू चे एतों छे ज शी गुचाइजी सिमा पर जीना समय थी पन सी गोकुलाजी ना ग्रहान ना तिलक नू सम्रती परेलूकर इज नातं इज ह्मेह गेना। पुझेपास्षी गोविंद्राइजी जमना नामस्पराण मासी गोविंद कुझेवेली नू आ निर्मान थवाजीरू छे अने वनसमा पुझेपास्षी दामोदरलाजी महरास्षी आपिस्रम गुर्याजी चे अपना सी चोणों मा दंडव साते शी गोर्णेश प्रभू अध्वूत रिते आपना सत्संक्षावण करवाणों में अउस्सर मिलो छे अने में आपने कुझे मन्स संचालन नू पड़ एक विवार्मने सेवां मली छे आप शिमान बहुतिक शिक्षा ग्रेजुएशन करवानी साथे साथे भागवत विद्यापीट सोलामा भागवत ग प्रदाइक आत्मसाथ करिये तमाम विशेयों पर अपना वच्णांब्रत्ना उपकरम जयमा आप शिमाने मला गया करी कि नकेवर सवराष्ट नकेवर गुज्रात के भारत विश्ववर्ण अनेक देशों में आप शिमाने बिर्याजी त्री आचार पीठ परती वैस दोने आपना सत्संग नों बहुद करियों चे आज गोंडलनी आधरती अंडे गोंडलनी वच्णियों श्रष्टी उंका इसके महा भाग चे कि पुझेशिना वच्णांब्रत्नों आपने लाब बढ़ियों चे आपनी साते हूं पन आप नियाग्याती सहज रूपे आज सत्संग पुझेशिना सीचर्णों मा दंडवत वंद साते हूं तीकरी है विबहों आपना रुद्वयमा दसमस्कंधना ये विश्यद चरित्र बेराजी चे पुझे प्रवुनू मित्रों मने हमना जरसिक बाई राजपरा बाजुम बेठाचे के गोंडलने आधरत्संग प्राप्त प्रदाइक सत्संग सत्रा पहलू चे अन्य बीजू यम आपे हाग्या करी के दसमस्कंध सुभोजनी जी लीला नू पठन आचार्य स्वरूप यहां गॉंडल मा पहली वार्थ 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 आटला वर्सों मानेक सत्संग सत्रों तया पर दसिक बाई नू क्यो यह उद्गातित करी अन्य हमारा करणों ने पहुन करों पजिपाद गुत्फवमेशी गोवर्धनेश्टी मोदेश गोवर्धनाथ की जय श्री वल्लभाधिश की जय श्री गोबाल लाल प्यारे की जय श्री गोवर्धनाथ की जय श्री द्वारी का धिश की जय श्री गोवकुलनाथ की जय श्री हरी राय महाँ प्रभुन की जय श्री वाक्पत ये नमहाँ श्री गुरु हु चरन कमले ध्रो नमहाँ सच्चिदालंदरू पाया श्री विष्वोपत्या धिये तवे ता पत्रया विनाशाया श्री क्रश्नाथ श्री श्री क्रश्नाथ गोवर्भ॥न। नमो भगवते तसमे रश्नायार भुद कर्मने रूप नाम विभे देना जगत पीड़तियो यकह बर्हा दीड़ों नटवर्वपु हूँ कर्णयो कर्णिकारं दिप्रद्वार सहकनक कपिशं वेजयं तिंच मालां ब्रंधान वेणो रधर सुधया पूरयं गोप ब्रंधै ब्रंधारन्यं स्वपदरमनं प्राविशत गीत के विए सौंदर्यं निजर्द गतां प्रगकेतां स्त्रीगुड़ भावारत्मपन् पुन्रूपंच पुनास्तदं तरगतां प्राविशत स्वप्रियं सांस्लिष्टा बुभयो बभावु रसमया कृष्णोहियत साक्षिकम् प्रूपंतत्रिप्यात्मकं परमभे वेयं सदावल्ण प्रूपंतत्रिप्यात्मकं परमभे प्रूपंत्रिप्योगे श्रोत्रम् ददव्यह करुणारसाभिहे कथारसास्वादनमूदचित्ता गूपाल लालं शर्णं प्रपद्ये भूपाल लालं शर्णंं प्रपद्ये वेल्णू प्रूपाल लालं शरणंं शिक्रष्णक नहीं आलाल की चर्र. जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए नंद के दूलाए यशोदा के प्यारे जै जै श्री कृष्ण चंद्र जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै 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 श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए श्रीवल लभ के प्यारे जै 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 श्री कृष्ण चंद्र नंद के दूलाए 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 नंद के दुलारे ओ गिरी वरधारे नंद के दुलारे ओ गिरी वरधारे नंद के दुलारे ओ यशुदा प्यारे जय जय श्री कृष्ण चंड नंद के दुलारे जय जय श्री कृष्ण चंड नंद के दुलारे नंद के दुलारे यशुदा के प्यारे यशुदा के प्यारे ओ मुर्लिवारे ओ मुर्लिवारे संत रखवारे धर्तों के दुलारे वक्तों के प्यारे ओ गिरी बर्हारे नंद के दुलारे यशुदा के प्यारे नंद के दुलारे यशुदा के प्यारे यशुदा के प्यारे यशुदा के प्यारे यशुदा के प्यारे नंद के दुलारे नंद के दुलारे जै जै श्री कृष्ण चंद्र नंद के दुलारे ताके प्यार उमर लीवार उमर लीवार सी कृष्ण का नहीं आलाद कीजे आओ मन्ने सालधान करीने अखंड भुमंडलाचार्य जगदगुरु महाप्रभु श्वलभाचार जीना अलोकिक अप्राकरत रसात्वक स्वरुपनू रदैवा ध्यान धरी स्वरुपनू चिंतन करी आपशिना युगल चडनार बिंदमा कोटान पोटी डन्वत्गना एवं मंचस्त विराजमान परमादानिया परमशद्धे परमपूजनिया पुजश्य पित्रचरण दादाजीना श्य चरण कमदमा कोटी कोटी डन्वत्गनाम करूछू एवं समुपस्तित जश्ट भात्रचरण आफशे नाचरणों मा दन्वत्गनाम करूछू एवं मंचस्त पुपस्तित तिराजमान श्य विर्जाधेश जी लालन मंचनु सुन्दर संचालन करी रहा यवा अमारा आत्मिय स्नेहि श्री भुपेंद्र भाई दुलारी श्य गुविंद कुँज हवेली नव निर्माना धेनी एना मुख्य संयोजक प्रवंधक एवा परमवेश्न उश्री रमेश भाई धरुक एमनो परिवार एवं आ सुन्दर भुमी पुजनना आउसर पर सिक्रिष्न कृथामरत नुझे आयोजन सुनिश्चित भयूछे एक अधाना प्रधान मुख्य मनुरती महत्सवना मुख्य मनुरती शी निलेश भाई धरुक एमनो परिवार शह मनुरती शी भावीन भाई कानावार एवं साथे शुभेच्चक मनुरती शी अश्विन भाई रयानी एमनो परिवार अने जे भुमी पुजन ठवानुचे एना जे प्रधान मुख्य मनुरुती छे सतीश भाई दांगडिया धसा तावधा मुख्य बना सेवार्थी ओ मनुरुती वेश्णों परिवार एवं सम उपस्तित कृष्ण कधा मृतनू पैपान करवा माटे आवेदा से कृष्ण कथा प्रेमे सत्सं करवा माटे उपस्तित आवधा सत्संग रसी की प्रेमे शुरुता ब्रंद विश्ण ब्रंद एवं कृष्ण कथा समीति शिभागवत समीति न अग्र करने कारे करता छे प्रमुक छे एवा शिप्रविन भाई रयानी तेमज इमना बधा सर्वसाथी मित्र ब्रंद भाईयो बधा कि जारतिया आयोजन्नी रूप रेखा बने क्यारती सतत चिंतन शील प्रेतन शील अने गती शील छे ये सुन्दर ती सुन्दर कारे करन थाय अने अधिक ती अधिक बधा वेश्णवो लाब ले एवी मनुभावना साथे जे सतत सेवामा रत छे एवा बधा समीति थी जुडाएला वेश्णब्रंद हमारा सुरत शी पुष्टिधाम हवेली थी जुडाएला सुरत थी पन पधारेला वधा आत्मी प्रिय वेश्णवो जन अशोग भाई आधि वधा वेश्णवो खुब सुन्दर अउसर छे शी गुविंद कुण्ज हवेली ना भुमी पुजनना असु अउसर उपर असब्त दिवस्टिय सत्संग करवानो कृष्ण कथा गान करवानो असु अउसर प्राप्त थेवो छे आप बधा तो भाग्यशाडी छो पर नतो आप थी पन वधारे हो पोताने महद भाग्यशाडी मानेश के आसु अउसर मने प्राप्त थेवो मने वानी पवित्र करवानो असु अउसर मोटाओ ना आचार्यों निक्रपा थी प्राप्त धयों कारण के जार्यों रूप रिखा बनी हती के भूमी पुजन नू आयोजन करवो छे अने छसाथ दिवस केंके सस्संग नू पन आयोजन सुनिष्चित करवा मा आवे के बधा वेश्णों एकत्रित थाये कारण के जे पाचलों घणों जे समय छे ये बधा समय नी तो बहुँ चर्चा कहीं करवी न थी परन्तु घणों क्लिष्ट कठीन समय आपने बधा जोईने आव्या छी है अने एवी एवी परिस्तितिओ आपना बधा ना समय आवी छे के जना थी बधान नू मन उद्विग्न थायू छे तो ए उद्विक्न मनने शांत करवानु जो कोई एक मात्र साधन होई प्रिये जनों मनने प्रसंद करवानु जो एक मात्र कोई साधन होई मनने प्रफुलित करवानु जो एक मात्र कोई साधन होई मन ना बधा शंशयों ने दूर करवानों जो कोई एक मात्र साधन होए मन ने शांती प्रदान करवानों जो कोई एक मात्र साधन होए तो केवल औने केवल शिमत भगवद कथा जे केवल और केवल कथा दरेक पोता ना जीवन मा शांती औने आनंद एनी जु घोज करे छे कोई ने पन पुछो एज गेसे कि मने सुख जोईए छे मने शान्ती जोईए छे अन्य एना माटे जे पन आपणे वदा प्रवृत्ती करी गया छी ए प्रवृत्ती पाच्छाडनों जो हेतु छे सुख ने शान्ती पचि ये आजी विकाना साधन हो ये कई पण प्रवृत्ती करता हुई आपड़े ये प्रवृत्ती पाचर नो हेतू शुग क्या चाहिए वास्तविक्ता में शान्ती जोईये छे भाई सुख जोईये छे कि अगले शास्त्र मां कहुँ छे सुख से मूलं धर्म हां सुख नुमूल प्रियजनो धर्म छे धर्म शू आपे छे धर्म आत्म बल आपे छे धर्म शान्ती आपे छे शिमत भागवत अंतर्गत चतूर्त स्कंध अन्य चतूर्त स्कंध अंतर्गत जिया धर्म प्रक्रण नुँ विवेचन छे ए प्रक्रण अंतर्गत धर्मना पूरो परिवार इनु निरूपन करवामा आवी छे अने ए पूर्ण परिवार मा धर्मनी तेर पत्मियों बतावी छे धर्मनी तेर पत्मी अने एक एक पत्मी थी एक एक संतती पुत्र नी प्रात्ती थाई अने ए तेर पत्मी उमानी धर्मनी एक पत्मी नु नाम छे शांती अने धर्मने शांती ती जे पुत्र नु जन्मत हयो इनु नाम छे सुख धर्मनी पत्मी शांती अने शांती ना पुत्र नु नाम सुख आपणने शू समझावी रहूँ छे भागवत आपणने शू जोईये छे सुख जोईये छे शान्ती जोईये छे लेकिन ससंग वगर मूर ताना लिदे अज्यान ताना लिदे जीव शू विचार करे छे अधिक ती अधिक सुख नो संचय धाय सुख ना साधनों ने हुँ एकत्रित करू के इना थी जीवन मा मने शान्ती नो अनुभव था शे पर शान्ती ए मा छे न सुख ए दिक्रो छे शान्ती हसे तो सुख आउ शे सुख ती शान्ती न थी शान्ती थी सुख छे हम ऐसा सोचते हैं कि सुख्य साधन जादा हों सुखनी पदार्थों सुखनी वस्तुओं ए वधारे ना वधारे हुँ संचे करू अने ए सुखना साधनों माटे पची द्रव्यनी आवश्यक्ता रहे छे अने ए द्रव्यनी पाछड जीव भागतों रहे छे अधिक ती अधिक धन बेगू ठाए के जेनाती सुखना साधनों एकतरित थाए के जेनाती मने जीवन माँ शानती ना अनुभव ठाए लेकिन ग्रंथों कहे छे के शानती ये माँ छे अने सुख ये दिक्रो छे माँ होए तो दिक्रो आऊ शे ना एले सुखती शान्ती नती शान्ती थी सुख चे अने शान्ती कोनी पत्मी छे तो के धर्मनी पत्मी छे धर्मना आदिनी छे एले जिया धर्म छे तिया शान्ती छे अने जिया शान्ती छे तिया सुख चे हाँ क्या कर वस्तु पदार्थों माजे सुख मड़ी जाए एक शनिक एनु अनुभव थतो अहशे परन्तु याद रहे ए सुख शाश्वत न थी ए सुख सनातन न थी ए सुख नित्य न थी काण के जगत मा कोई पण वस्तु नित्य न थी अस्तिरम जीवितम लोके अस्तिरम धन योवने अस्तिरम पुत्र दाराश्च धर्म एको ही निश्चलह ये जीवन में सब कुछ अस्तिर जीवन अस्तिर छे पुत्र अस्तिर छे दारा पत्नी पर अस्तिर छे अस्तिर न थी अस्तिरम जीवितम लोके अस्तिरम धन योवने यूवा आवस्था भी अस्तिर है धर्म एको ही निश्चलह तो जे वस्तु स्तिर न होए ये वस्तु के ये व्यक्ति माथी मरतो सुक आनन पन स्तिर न होई शक्ये हाँ एक जीवन जीवान नो ए परिवार ए द्रव्य ए साधनों नी आवस्षक्ता रहे शे प्रण्तु याद रहे एने आपड़े पोतानों जीवननों लक्षन मानिया श्याचार जी एटले जाग्या करी पूर्णा अनंदो हरिस्तस्मात कृष्ण एव गतीर मम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात पूर्णमुदच्चते श्याचार भगवत गितामा पूर्ण केवल अने केवल भगवान परब्रह्मसी कृष्ण छे परब्रह्मात कृष्णो ही सच्चिदानन्द गम ब्रहत अने ये परब्रह्म सी कृष्ण के वो छे तो के सच्चिदा आनंद रूप छे सच्चिदा आनंद रूप आए जियां आ साथ दिवस आपने से कृष्ण कथा मृतुनू रसा स्वादन करवानू छे प्रिय जनो तो सर्व वर्थम कृष्ण शूचे इस समझी ले क्रिष्ण कोन क्रिष्ण क्या है क्रिष्ण कोई अवतार नथी क्रिष्ण स्थू भगवान स्वयम घणा सत्संग नो अभाव ग्रंतों नो अभाव हो एटले क्या ब्रजमा क्रिष्ण नो जनम थयो ए विश्णू ना अवतार थया ए विश्णू ना अवतार नथी नथी सत्संग नो अभाव हो एटले नो जानता होए के विश्णुना एक अवतार क्रिश्ण नहीं ये क्रिश्ण अवतार नहीं ये अवतारी जे समस्त अवतार धारन करे छे रूप नाम भिभे देन जे रूप अने नाम थी क्रिश्ण शब्दन अर्थ जो विशार करे तो क्रिश्ण ये सत्ता वाचक छे न अक्षर आनन्द वाचक छे ये आनन्द पर जेनी सत्ता छे ये सी क्रिश्ण छे अने आपने जीवन मां शुजो ये छे प्रिये जनो आनंद तो आनंद पर जिसकी सत्ता है उसी की ही शर्णागती स्विकार करना ही हम सबका प्रमुख धर्म है एक्रिश्ण एज आनंद अनंद जी कृश्णमा आनंद कहो करिश्ण कहो कि आनंद कहो बंने परियाय वाचे छे आनन्द ब्रह्म्मनों एक नाम छे आनंद ब्रह्मेति शुरुती कह छे कि उन्त नाम ब्हुनिय संति नाम्रानी तो मैं एक आनन्द नाम छे और जहीं आपनू नाम हिए तै तो आपनू बुन प्रियास केवल अने केवल अने केवल इना बद्धाज प्रयासों केवल अने केवल आनंद माटे ज़े इटले एक द्रश्टिती जोवा जईये तो द्रेक ना प्रयास केवल कृष्ट प्राप्ति जछे द्रश्टिती विचार करवा जाओ द्रशन शास्त्र थी तो आज जगत माँ कोई पण नास्तिक नथी कोई भी नास्तिक नहीं है यहने पूछो ताने दुख जोईये तो के ना शू जोईये तो के मने आनंद जोईये आनंद एटले कृष्ण आनंद ने समझतो नती वस्तु अलग छे वस्तु ओमां के व्यक्तिव मां आनंद खोजी रहे हो छे अनी खोज तो खोज तो इटलो प्रवृत्ति शिल बनी जाए छे इटला इटला कारे करया पचीपन मनमा क्याक ने क्याक बाकी रहे गयू संतोश नथी जिम व्यास जी व्यध्यास जी किटली बदी ग्रंतों नी रचना करी प्रवृत्तियों करी प्राम पुराणोंょं नी रचना करी महाभारत नी रचना करी वेदोना विभाग करया बद्दू कारे कर्यू तो पन सु थयू असंतोश कथा मा आपणे श्रमन कर्यू अश्या आप स्मरन करो सु लाग्यों कईक बाकी रहे गयू कुछ छुट गया एविर्देज जीवन मा प्रियजनों किटली पड़ आपने प्रवरुत्ती करता रही है परन्तु जार सुधी नारत जी आविने व्यास जीने किदू के व्यास भगवान हे प्रभू जार सुधी शी ठाकुर जीना निर्मल यश्नों आप गाननी करो त्यार सुधी आपने शांती संतोष नंभव नहीं दाये ये वस्तु याद राखीने प्रियजनों जार सुधी आपने भगवद कथा माते तत्पर नहीं बनिए ससंघ माते तत्पर नहीं बनिए त्यार सुदि शान्ती संतोश इना माटे किटलाई विजा उद्ध्यम करो परंतु तव कथा मृतम तप्त जीवनम काण के अंतर यामी भगवान जे आपना बधाना रदेमा विराजमान छे जारे एक कथानू पईपान करो छो त्यारे तमारे अंतर आत्माने संतुष्टी पोँचे छे बाकी शरीड ने संतुष्टी माटे ना तो घणा बदा रस साधन उपलब्द छे यह जो संतुष्टी अंब माटे अलग अलग पदार्थो मुट्यू से वन करे यें करे है चे प्रह्ण ये ज नव dato therefore ह। कि चाहरेना पज्छ्टी मुच्छी ये प्रणा बदार्सव थो ये नवर्णा पमार्णी जे Hzंुच्छप शे ये ने कि नुक्साम पोँचे छे वह दुख थाए जारे आपणा भाईयोंने आपणा वेश्णोंने मुड़ा मातलू भरी भरी ने आ तो मारे साथ दिवस के वोजे रोज आ वाद परिवानी छे यह वाद पाकी कि बाजुमा उभाऊए नेनी साथे वाद करता हमने बीक लागे हमना क्या हमने बीक लागे बोग बाजुमा उभाऊए ने वाद करता हुँ याद राकिश के साथे साथ दिवस आ वात आवे जाए बहु ग्लानी धाए अवी देहने संतोश माटेज कईये ने बाकी वास्तवि किटली भयानक बिमारियों ने आमंत्रित करे छे तो पन किटली मुटु आश्चरिय छे ना जारे वला पांडवो ने यक्ष राज नो जे महाभारत्माने प्रसंग आवे छे जे भाईयो युदिष्टिर ना मुर्चित थे गया ने धर्मराज युदिष्टिर जीन यक्ष नो जे संवाद थाए छे तो यक्ष गणा बदा प्रश्णों करे आए संसार का सबसे बड़ा आश्चरिय क्या है तो युदिष्टि तो धर्मराज है कहते हैं दरे क्रित्ती जाने चेक एक गिवस इनों मृत्यू सुनिश्चित चे तोपन पोताने अमर मानी ने पाप पर पाप करतो जाये चे इज मोटू आश्चरिय चे पाप पे पाप करते हैं शरीर माध्यम खलू धर्म साधनम प्रिय जनों ये शरीर धर्म साधना के लिए हमें प्राप्त हुआ है इन्हें वेड़फवानू नफी जेवा तेवा पदार्थोनू सेवन करीने वड़ी लोग करता हो इन पजी वार्सामा छोकराओने पनापता मुडामा भरी भरी ने मावो ने तमाकूने अरे मावो ने पाओ पाओ प्रेम रस सुख एचे आवड़ा भक्त देहारां भाई पाओ प्रेम रस पाओ मावानू तमाकूनू रस में सावधान भी जाओ अवी संतुष्टी माटे अलग-अलग पदार्थोनू सेवन करे व्यसनों सेवन करे परन्तु वास्तविक मा एना थी संतुष्टी थती न थी आज दिनी तो काल पछी ये छोड़ू ज पढशे तमारी काल केवी तमारे जोईये जे तमारा आज उपर नि पुझे शे पित्रु चरण्नाज मुखारविंती एक प्रसंद सामबड़े हो तो कोई व्यसनों आप शीनी पासे आवी ने पूछे हो कि दिर आज मारों काल केवी जे भविश्य केवी जे तो आप शी दादा जी आगया करी तारी आज केवी जे तो कि आज ठीक ठीक है तो कि कल भी तेरी ठीक ठीक है जिनि आज सारी न थी यहनी काल पेरी तरस होई शक्या आज वर्तमान यह आवशक्चे प्रिय देगा जार सुधी निर्मल कथा सस्तंग नो जीव पान नथी करतो यहने अस अंतुष्टिज रहेश एटले गोपियोई पन तव कथा मिर्तम तप्त जीवनम ए आनंद दायक आ कथा ए श्यमत भगवत एसे कृष्ण कथा आ अज आनंद छे जे ब्रह्म छे ए आनंद ऑस्त छे आप वीकशण छेस सत चित आनंद नुन नाम अनी एंड़ी वीकशण लाग्या जया, सत अने चित यह ब्रम्मनु जे आनंद चे केवु छे सत चे बाकी जे आपणने आनंद मड़े चे आनंद सत नथी एज आपणा दुखनुपन कारण हुई शक्या ब्रह्मन जे आनन्द छे एज आनन्द चित छे एटले के चेतन्य छे बाकी जे आनन्द छे चेतन्य न थी जड़ सरूप छे ए सचिर आनन्द सरूप प्रभ्रम सिक्रिष्ण अने ए सिक्रिष्ण कथा जारे आपरे श्रवन करवा माटे अईया उपस्तित है आछी प्रियजनों आनाथी मोटो जीवन नो लावो भीजो शू होई शके जिम पुर्यजनों विश्वास रागजो अने तत्परता रागजो आ कथा ने श्रवन करवा माटे अने मारो ये पूर्ण विश्वास छे जो एकाग्रता थी ध्यान थी कथा ने कानती ने कथा ने ध्यानती सामड़वानी छे ज्यानती आ मारा माटे छे अने जारे एकाग्रता आउसे त्यारे रस आउसे जो एकाग्रता थी ध्यानती समय पर समय उपर आपने उपस्तित थाईए अधिक ती अधिक आपने ससंग नो लाभ लेई शकिये पने एज लाभ द्वारा चो कस मन ने आनंद संतोश संतुष्टी मन प्रफुलित थशे सारा संस्कारों नो सिंचन थशे तो एक सुन्दर आउसर आप बढ़ा जिन में बात करी आपनों तो भाग गये लेकिन हों मारूप परम सो भाग गये क्या सुन्दर आउसर मने प्राप्त थायो कुझे हई दादा आज्या करी के भी जो कोई करे प्रवचन थाए कथा थाए अने जारे हमें यहां थुड़ा समय पेला यहां आवयां मिटिंग पन थाई अने जारे वरसिक भई ने बढ़ा के जेजे आप कर सो कथा मैं के दुना हजी विचार ना थी जोई यशु कारेक्रम के रितनू बने छो योजना अने मुग बिजा वेश्णवों थी साथे पन चर्चा थी तो यह नी बढ़ी भावना के जेजे आप अपज करो तो ओर वेश्णवों स्रुष्टिने विशेश आ आज नू आप प्रथम दिवस सुंदर शोभायात्रा निकड़ी आप उटसाही वेश्णवों और खुब सुंदर भाव थी सुभायात्रा मां जोडाया। खुब भागवत ने मस्तकुप पद्रावी ने मेरे माथेको शिंगार तो ए सुन्दर शुभायात्रा ना दर्शन करीने पण खुब आनंद धयो प्रथम दिवस हतु एटले थुड़ुक विलंब आजे प्रारंब करता थयुँछे परन्तु आशा राकेश आवती कालती आपने समय सर आठ साड़ा आठ थी तो आपने प्रारंब करीज देए औने एनी पूरवा आप पोतानु आसन ग्रहन करी लेशो एवी शुब भावना साथे आओ क्रुष्ण कथा मृतुनु पान करवा माटे आपने बधा शिमत भागवत दश्मसकंध एटले के शिनाजीना रदयम आपने बधा प्रवेश करीए बुलोशिको वरधन आथ कीजै दश्मसकंध निरोध लिला शिनाजीनु रदय अवि याँ शिनाजीना रदय नी वात इच्वा येटले बउव रदय थी आपने कथाने सांबड़वानी च्वा अने प्रयास अमारो एज रहिशक ए दश्मसकंध अने एमा महाप्रवु शि वलभाचार जी इना गुढ़ार्थों ने प्रगट करवा माटे शि महाप्रवु जी विशेश प्रकार्थी बे ग्रंथों नी रचना करी छे कि जे श्री सुबोधनी जी अने विजू छे तत्वार्थ दीप निबंद अंतर गतनू शि भागवत आर्थ प्रक्रण कानके श्री भागवत गुढ़ार्थ प्रकाशन परायनाई नमहां भागवत ना गुढ़ार्थों ने प्रकाश करवा मां कोई जो परायन होए तो एक केवल अने केवल श्री वल्लभज छे आपड़ा महाप्रभुश्री वल्लभाचार्य जी एक मात्रेवा अचार्य छे के जे आग्या करी रहा छे के अर्थम तस्य विवेच चितुम नहीं विबुर वेश्वा नराद वागवत ना गुढ़ार्थों ने प्रगट करवा माटे अच्छे मारो प्रागट्टे ठयो छे श्री भागवत पी यूश्ष समुद्रमत नक्षमाहिल महाप्र तत्सार अभूत वरासस्त्री सरोतम स्तोत्र नियंतरगत अब जो घणा आपना नाम श्री भागवत प्रतिपदव मनिवर भावांस भूशिता मुर्पित तो भागवत नुझे गुढ़ार्त छे अने ये साथ साथ प्रकार्थी आपे मन्थन कई रूँ छे आकोई साधारण वात्मती शास्त्रे स्कंधे प्रक्रणे अध्याय वाके पदे एक्षरे एक एक अक्षर नो भाव आप बतावे छे आटलाज अध्याय शुकाम आटलाज पद शुकाम एक एक अक्षर ना अंदर रहेलो तात्परिय शी महाप्रभुजी ये प्रगट करियो छे ले जगत गुरु महाप्रभु वाक्पती शिवल्लबनी कृपाध हाय प्रिय जनो तोज शिमत भागवत दश्मस कंध ठाकुर्जी नीजे निरोध लिजे लिला छे ए निरोध लिला ने आपड़े वास्तविक रुप्ती समझी शकिये बाकी तो घणी बदी कथाओ सामड़े लिधी बाल लिला और ठाकुर्जी ने सामड़े लिधे जनम आपड़े आहनंद लै लिधो प्रन्तु एनी पाचर रहेलू जे रहस्य छे प्रयास एक करीशो के सुबोध नीजी ना आधारित आपड़े एक अठान मुर्त नू रसा स्वादन करिये अने सुबोध नीजी सामड़ और माटे एटले हुँ विशेश आगरह के आप बधानी विशेश सावधानी जोशे का अने मनने लागे छे के आप बधा बहुँ एकागरता थी जिज्ञासा पूर्वक ततपरता साथे श्रवन करी रहा छो ज्या मने ए एंतस्पूर्णा धई तो शिमहाप्रभुजी ना चर्णों मा वंदन करी ने एज भाव प्रगट करेश के शिवल्लब निक्रुपा थी आपनी जे वाणी छे ए वाणी ने कई के सहज जिता सुधी आप बधा विश्णों सुधी हूं पोहँचाडी शकू ए मारो वाग्पती शिवल्लब ना चर्णों मा डंडवत प्रणाम करीने मिरोध लिला दश्मसकंद अंतरगत दश्मसकंद सौथी विशाल नेवु अध्याय अने बे भागों मा वहचाएलू छे एक तो छे पुर्वार्द अने बिजू छे उत्राड़ु पुर्वार्द मा शोडा नंदन नंदन नंदननी लिलाओनु वन्णन करवामा आग्वु छे अने उत्राड़मा देवकी नंदन वसुदेव नंदन द्वार्कादिश मत्रादिश भगवान स्यक्रिष्ण चंद्रनी लिलाओनु वन्णन करवामा आग्वु छे सवुथी पेला निरोध शुझे पूर्वमा लालाने सहज सुन्दर शब्दों मा निरोधनी व्याख्या आपणने संभढ़ागे निरोधनी घणी वधी व्याख्याओ करवा मावी छे एक अर्थ चे के विशेशे न रोधाहा निरोधाहा योग शास्तर कहे जिके चित भृत्ती ने रोकव इनू नाम निरोध धीरे धीरे ध्यान द्वारा मन अने बुद्धी ने चित आधी ने बधी जग्याएती हटावी ने खत्म करी देऊ ए ध्यान द्वारा योग ना माध्यम थी निरोधनी अवस्ता सिद्य धाई चे एटले चितने मारी नाखू एम तुकमा जो सरलता थी समझिये थे बधी जग्याएती ध्यान ने हटावी ने बधी वस्तुव माती हटावी ने चितने खतम करी दोए परन्तु आनाथी तो चितनी विफलता थशे चितनी सफलता कई रिते थाए महर्शी पतंजली ए जीवना अंदर जे रहेली चे चित भृत्ती ए पाँच प्रकार नी बतावी चे ध्यान आप जोंग्याए जारे आपणे धर्मक्रंथो नुँ अवलोकन करीए तो एना थी आपणने आत्मदर्शन थाए छे आपणे कया प्रकार ना जीव चीए इखबर कई रिते पड़े जारे धर्मक्रंथो जारे सस्संग रुपी आईनामा दर्पण मा आपणे निहारी जिम बाही दर्पण मा आपणे जोई है तो बाहर नुँ शरीर देखाए परन्तु आ सस्संग एपण दर्पण छे अने ए दर्पण मा जारे आपणे जोई है त्यारे आपणने आपणा सुरूपनु ध्याना हविवववर पांच प्रकार नी चित ब्रत्ती छे एमाँ एक आपणे प्रणा भी गया कया पांच प्रकार नी ए आपणे समझी ए अने एना माध्यम ती विचार आपण होचे कि आपणे कए कैटेगरी मांजी जो सवती पेली चित्त बृत्ती आवे छे मूड चित्त बृत्ती ध्यान आप जो जारे ओंको न ध्यान आप जो तो विशेश ध्यान आप जो विशेश तो सबसे पहले सरुती प्रधम मूड चित्त बृत्ती जेटला पन जीवो छे या पांच चित्त बृत्ति वो थीज घेरायला छे कोई ना अंदर मूर चित्त बृत्ति छे कोई ना अंदर ख्षिप्त चित्त बृत्ति छे कोई ना अंदर ब्यक्षिप्त चित्त बृत्ति छे कोई ना अंदर एकाग्र चित्त बृत्ति छे आ अलग अलग प्रकार्णी चित्त बृत्ती हो छे अवे मूड चित्त बृत्ती को ने कहवाए मूड चित्त बृत्ती नो मतलब छे के एक प्रकार्णी जडता जीवना अंदर एक प्रकार्णी एवी जडता रहे ली छे जडता ने लिधे केटली पन कथा सामड़े केटला पन उपदेशो सामड़े परंतु एना जीवन मा कई पन परिवरतन नो आवे आने केवाई जड़ चित्त ब्रत्ति अलो केवाई चेने कथा सुनी सुनी पाक्या कान तोएन आव्यू तोएन आव्यू ब्रह्मन नुग्यान केटली कथा बेसाडी कथा अंदर बेसी के नहीं आजी खबर नी जे जे तो के छोडवानू, एम नहें थोड़ा छोड़ी देवए आतला वरशोती लेता ओई હેબંરલાવુદે પેમ કામ કેવાન આપણ્ં કામ સામડી લેવા હેતી કાડિને વાણદી કાણ ભગવાને આથેકેત कथा मावी ने बेश्री जाए कथा नी यहाँ शुभावद है कई तो काम मावे एवागे पियो कथा मंड़क नी शुभावद आ रहे परन्तु कथा ने अंदर नों बेशा आ गए सामरो चालो थे इगे कि जड़ चित्वृत्ति हैं कोई परिवर्तन ने है जड़ हमें सोचना है हम यह तो नहीं हम जड़ तो नहीं अपने आपके विचार करता है बीजी चे क्षिप्रचित्वृत्ति एक उने केवाए के जे एक प्रकार्दी चंचलता के जे खावा पिवामा लागे ली रहे मोज मस्ती खाओ फिरो मोज मस्ती करो आना माटे जीवन मैडू छे जल्सा करो अंग्रे जीमा केवाये चे इत ड्रिंग अन बिंग मेरी है खाओ पिवो मोज मस्ती करो और क्या है रात्रे जाये दोस्तारों साथे रखडवाने जल्ला उपर उबारेन तमाकुने शिग्रेट ने वीडी ने आने तेने बस पदार्तुने शेवन करो आखो दिवस तामकाजमा निकडी गयू पलानू ढिकणू छिप्षिप्ट चित्त ब्रत्ती चंचलता त्रीजी छे विक्षिप्ट चित्त ब्रत्ती जेम आजिनी घनानी इवी स्तिती होये छे घणिवार्तो मन ठाकुर्जी मा लागे घणिवार्णो लागे सतसंग नू आयो जना थीर यू चे तो आ साथ आट दिवस आपणे सतसंग मा रहीशू तो सुभाविक छे के भाव ना उभरा आओ शे जे पर आचा जे ठोड़ाक ध्यूसो निकडि जाए तो पाचा जैसर थे ऐस昨 आवो जीवपन नित्य निरंत शतसंग कर तो रहे तो एenी मनस्ती स्तितः थाए छे तो ए छे विक्षिप्स चित्त बृत्ती एक छे एकाग्र चित्त बृत्ती ज्याँ एकाग्रता हो इतियां रस आवे छे एकाग्रता पांच मी छे निरोध चित्त बृत्ति हवे निरोध चित्त बृत्ति नी व्याख्या करता शी महाप्रभुजी आग्या करे छे के प्रपंच विस्मृती पुर्विका भगवद आसकती इती निरोध ह। ध्यान आपो निरोध चित्त बृत्ति कोने कहीशू प्रपंच विस्मृती पुरिविका भगवद आसकती इती निरोधर निरोध चित्वृत्ती वाले की दो प्रकार के लक्षण उसके अंदर होते हैं एक एहे प्रपंच की विस्मृती और दूस राहे भगवद आसकती जार्या बन्ने वस्तु एनी अंदर होए तो ए अवस्थाने निरोधा अवस्था के वाले चे बाकी घणा एवा फकीर पन होए चे प्रपंच नू विस्मृती जाए तो ए नू मतलब ए नहीं के निरोध चे मोज मस्तिमा मुक्पकीर नेवा फड़ता होए लेकिन जो एनी अंदर भगवद प्रिती नथी भगवद प्रेम नथी भगती नथी तो ए अवस्थाने निरोध अवस्था नके प्रपंच एकले संसार नू तारा मारा नू विस्मृत थाई जाओ भगवद आसकती इती निरोध होँ आ संसार रूपी प्रपंच नू विस्मरण तारा मारा नू विस्मरण थाई जाओ ए अवस्था ए साध्य रूप निरोध चे ध्यान आपो शी महाप्रभुष्वलभाचार जी सबोध नीजी अंतरगत बे प्रकारना निरोध बतावे छे एक छे साध्यारूप अने बीजूचे साधन रूप निरोध नीजी व्याख्या करी के प्रपंच विस्मृती पुर्विका भगवद आ सकती इती निरोध हो कि ज्या प्रपंच नू विस्मरण थाई जाए ऐस साध्यारूप निरोध चे अवे आपणे बधा तो साधन कक्षाना जीवो छे प्रपंच नुँ विस्मरण धाये नहीं तो आपणा बधा जे आधुनिक जे भक्त छे एना माटे साधन रूप निरोध बतावी छे एनी व्याख्या करता आपशी आज्या करे छे के निरोध अस्य अनुशयनम प्रपंचे क्रीडनम हरे अस्य भगवत अह पश्चात शयनम स्थिति साधन रूप निरोध माँ जारे ए भक्तने क्रुतार्थ करवा माटे ठाकुर्ज एना घरमा पधारे एनी सेवाने अंगिकार करे अने ए जे सेवा करता जे जीव छे एनी जे बधी प्रपंच एकले बधी जे वस्तुओं छे ए वस्तुओं नो भगवानमा समर्पन करे अने ए समर्पनना माध्यम थी जे एनी अवस्था सिद्ध थाए छे ए निरोधा अवस्था छे शे आचारी जी जे आज्या करी जी कि सरव वस्तू समर्पनवर। शुकाम शी महाप्रभु जी आज्या करी आए कारण के आपरी आ प्रपंचों मां आब दी वस्तूं मां व्यक्ति आपरी आसक्ति आ लागे ली छे हवे ए बदानू विस्वरण तो आपन ने थतू नथी सतत एनू चिंतन रहे चे स्मरण रहे चे तो हवे ए विस्तिती मां जीवने निरोधवस्था कई रिते आवे आने जार्सुदी ए वस्था नो आवे ठाकुरजी नी कृष्ण कथा नो कृष्ण सेवा नो परम लाभनी प साधन रूपण छे और फल रूपण छे एक साधन रूप सेवा छे के निय मनुसारे सेवा करतो जाए और एक तत्परता साथ है धाकुरजी ने सुक पहुचारवा माटे जारे ए सेवा करे तनू वित्त जानो धाकुरजी नी सेवा मां उप्योग करे और चित जारे धाकुर सेवा ए सेवा फल रूपा बने छे अने ए चित कई रिते ठाकुर्जी मां प्रविण थाए तो के तत सिद्धेई तनु वित्त जा आपणी तन आपणु तन अने आपणु धन एटले आपणों जे प्रपंच छे प्रियजनों ए भगवद सेवा मां आपणे जोड़ू गुल के सिमहा प्रहोजी आज्या करें चेके ब्रें मसम्म tat पुछी क्रिष्न सेवा ए परम आवश्यक चे औरे प्रिष्न सेवा जिव पोटाना घ्रमा ठाकुर्जी पत्धरावी ने करें छे अन्ने तनु बित्त जाती ज्यारे ठाकुर्जी नी सेवा करें चे तो एशदम ना माध्यम थी फल अवस्था इने प्राप्त थाए छे जिने निरोध अवस्था कहवाए छे जो निरोध परम अवस्था छे तो ये साधन रूपा इटले शिमहा प्रभुजी आग्या करे छे के सर्व वस्थू समर्पणम तमारा घरमा जे शिवल्लपनी कृपा थी प्रियजनो ठाकुर छे पधार आछे एक कृपा करवा माटे अनूभव जतावा माटे जे पधार आछे अने तमें गम्मे त्या हो गम्मे ते अवस्था मां हो याद राग जो ए ठाकुर तमारी साथे छे कालो यम कठिनो पी कृष्ण भकतान न बाद जते काल कठिन होई शकेे कृष्ण कठिन न होई शके गम्मे ते वो काल केम न होई पर तमारा घरे जे सेवे करावी ने तमें ठाकुर जी पदरावे छे गुरुनी कृपा थी ए धाकोर तमने जारे एमनों सरूप ग्यान साथे एमनी सेवा करशो तनुवित्वजा साथे एमनी सेवा करशो तो चोकस ए सेवा फल रूपा थशे ए ए निरोध अवस्था तमने प्राप्थ थशे तमारा आपड़ा घरमा विराजमान धाकोर जी एज आपणने आपणा आ भौतिक शरीर साथे पोताना निज गौलोग धाम मा साथे लेज़ेशू बस आपणे करवानुशू छे प्रपंचम क्रीडनम हरे आपणा प्रपंचमा ठाकुर्जीने पद्रावी देवाना छे प्रपंचमा ठाकुर्जीने पद्रावी इटले क्रिष्ण सेवा आवश्यक छे अन्ने ये जारे प्रपंचमा ठाकुर्जी मां आपणे जोडता थाईए सर्व वस्तू समर्पंण कई रिते ठाकुर्जीने भक्तोई सेवा करी आपणा पदोमा आवे जगे सेवा रीत प्रीत ब्रज जनकी जन ही तजग प्रगटाई प्रगट भे मारग रीत दिखाई अन्ने हवे जारे आपणे घरमा ठाकुर्जी ने पदराविये सेवा करता था ये तो कई रीते सेवा रीत प्रीत ब्रज जनकी ब्रज भक्तो ना भावती ब्रज भक्तोई कई रीते ठाकुर्जी ने सेव्य करया कई रीते प्रभु ने सुको पहुंचाड़े हुँँँँ कही रीते एक गोपी जनो ठाकुर्जी ने लाड़ लड़ावता एक ग्वालिन ए भक्तो जहां यमना जल भरवा माटे गागर भरवा माटे जाए अन्य ठाकुर्जी ना दर्शन थाए अन्य ए प्रभुना दर्शन धाए ने प्रभुना दर्शन करता ए अटकी जाए आपणेपन जारे आपणा घर मां थी जारे कोईपण कारे प्रवरुत्ती मांटे आपणे निकडिये तो ठाकुर्जी ना दर्शन माटे आपड़े अटकी ये वेश्णवनी सवार भगवद नाम थी थाए भगवद दर्शन थी थाए भले आपड़े कोई पण आपड़ा पोताना कारे माटे निकडिये परन्तु आपड़ो जे मार्ग छे ठाकुर्जी नी आग्या लेएने सर्वबस्तु समर पड़ाउन प्रभु आपनु जुकारे छे अनि आपनी आज्या लेने डंडोत करीने ठाकुर्जीनु आपनों मातु प्रभुना चर्णों मा जुकावीने आज्या लेने पच्छी आपनी लोकिक प्रवृत्तियों माटे निकडवी कि प्रवूं बले आप थी दूर रहू प्लोकिक कार्य माटे परन्तु मन आपनी पासे रहे के जम भक्तों जम गोपी जनु ग्वालिन क्रिश्ण दरस सोट की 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 बार बार पन घट चली आवत सिरय मुना जल मतगी जवाली नग्रुष्ण दरस सोगेगी जवाली नग्रुष्ण दरस सोगेगी से वाली जवाली नग्रुष्ण दरस से बार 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 बेंडर को जोड़े शबस्तों तरस से अशेगी सिरय मुना जबस्तों थे जवाली नग्रुष्ण मन मोहन को रूप सुधानिदि मन मोहन को रूप सुधानिदि पीवत प्रेमरस गटकि पीवत प्रेमरस गटकि कृष्ण दास धन्य धन्य राधिका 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 लोक लाज सब पटकि गवालिन कृष्ण दरस सो अटकि वली गोपी पन घट पर गई जल भरवा माटे अन्य त्याज शुजयू ठाकुर्जी रूंजु नुन्जुम करता पधार या जा सुन्दर मदुराकृत प्रभुना दर्शन करया मन मोहन को रूप सुधानी धी पीवत प्रेमरस गटकि मन मोहन को रूप सुधानी धी धाकुर्जी नुए मद्राकृत प्रभुना पान करवा लागी प्रीबत प्रेमरस गटकि कौन है वो सखी धन्य धन्य राधिका वो और कोई नहीं शीराधा जी जाता अन्य धाकृत जीना सुरुपनु पान करया लोक लाज सब पटकि लोक लाज सब पटकि ग्वादी में प्रुष्ण दरस सोवाट कि जारे प्रभु मां आसकती थाई जाए त्यारे ए जीवने बीजु काई पड गमे नहीं अन्य जारे आवी सिती जीवनी आवी जाए छे त्यारे भगवान इना प्रपंच मां खेलोवा मांटे पधारे छे याद राध्यों प्रियेजनों आ वात केवल भूत काली नथी आजे पन शिवल्लपनी काने थी शिवल्लपना वचनों मां निष्ठा राकीने एनी आज्यानु पालन करीनी जे पोताना घर मां ठाकुर जीनी सेवा करे छे प्रभु चोकस इने सानुभावता चतावेज छे ये आज की बात है ये हम भूत काल की बात नहीं कर रहें खाकुर जीना प्रपंच मां खेलभा मांते पधारे अने ज्यारे जीवनी पोतान मां रहेली आसकतिने जूए छे त्यारे एक छे भक्तनू भगवान मां निरोद अनि जारे आवी आसकती अवस्था भगवान जुए, त्यारे भगवान नुपण भक्त मा निरोध फेई जाए जे याद राग्जो आ निरोधनी अवस्था, आ निरोध भक्ती मारग ए मारग मा भक्त केवल एकलो नती भगवान अने भक्त बनने चाली रहा जे ज्यारे जीवनी आसकती पोतानमा जुएचे भगवान, ज्यारे भगवान पण स्वा स्वरूप विश्मृती पुर्विका भक्ता शक्तिर भगवता निरोध भगवान पन पोताना स्वरूपनी विस्मरण थाई जाए छे अने ए भक्त नी पाच्छड पाच्छड डोलवा लागी जाए छे ये ना वगर रही नतिशक्ता तानके भगवाने कीता जी मां कहुँ छे ये यथामाम प्रपत्यंते तांस्तते हीव भजा में हम जे जीव जे प्रकार्ति मने भजे जहे रोइफ़ण पर तो महाभारत के युद में लैं ध्यान की मुद्रार में बिराजे कि अर्जुन आके पूछा कि प्रभु आप किसका ध्यान की मैं से आपने भक्त भीश्म का ध्याना यह ये ये यथा मांप प्रपत्य मैं जारे जीव ढ़ाह शी नौनित प्रिया जी नी खुब प्रेम थी ठाकुर जी नी सेवा पहुचे ठाकुर जी इने सानुभावता जतावा लागी गया अंदर सामग्रेनी सेवा करें यहां मंगलाए धरावे पची सामग्रिसित करवा जाए पची ठाकुर जी पाचा भोलावे अरे ओ गजन तु अंदर का कर रहो मेरे पास मो तेरे बिना मुखो अच्छो नहीं लगया आउं गृपानात आउं जे राई पची आगड़ावे तो क उपर साक्षात आखा घर मा बढ़े अरे गल गजन दवाना बार्ताजी मा आवे जे एक गुटना अगला घसाई गया तो ठाकउरजी ने सुप पहुँचे ठाकउर्जी एना वगर नरहिश के अन्थ बार्ताजी मा अगर आवे जे के जारेपची शी नौन्प्रियाजी शी महां प्रभु जीना गरेब बधा रया अने अका जी पान लेवा माटे बीड़ा लेवा माटे मोकल या तो त्याँ ठाकुर जी ती दूर थता एक गजन धावन मुर्चा खाईने पड़ी गया प्रभु एक सामगरी कहीं आरोगे नी हाथ खेंची लीदा अने अवे जारे आचमन्नों समय आवे हो त्यारे जो यू ठाकुर जी कहीं आरोगे नी पूछिऊ कि प्रभु आज आपने कच्छू आरोगे ने तो कै मैं कैसे आरोगे आपने मेरे गजन को तुम हो से दूर कर दि आचे स्वस्वरूप विस्मूर्ती पूर्विका भक्ता शक्तिर भागवतह निरोध आ भगवाननु निरोध छे भक्तमा प्रिय जनो आदश्मस्त कंदमा आपने बन्ने प्रकार्णा निरोध दिका शे भक्तनु भगवानमा निरोध अने भगवाननु भक्तमा निरोध ए लगो सब डोवे जित जाओं तित आडो ही आवे जित जाओं तित आडो ही आवे बिना बुलाए बोले माई मेरो शाम लगो संगडो माई मेरो शाम लगो संगडो वो भी आके मैया को कहे अरे मैया नेक तेरे लाला को संजा वो मेरे पीछे ही पीछे डोलतो रहे आचे भक्तमा भगवाननों निरो जित जाओं तित आडो ही आवे मैया कहे के तारी पाचड़ पाचड़ आवे जित आने लोपलाज वच्चे नड़े उपर तु रस्तो बदली ले मैया रस्तो ये बदली लिदो परन्तु जित जाओं तित आडो ही आवे माई मेरो शाम लग्यो संगडो माई मेरो शाम लग्यो संगडोए काहरी करूँ यहने न न लो भी काहरी करूँ यहने न लो भी बस कीने बिन बोले कुंपन दासे प्रभु को बरधन धर हस हस घूंगड खोले माई मेरो शाम लग्यो संगडोए माई मेरो शाम लग्यो संगडोए जित जाओं तित आडो ही आवे बिना मुलाए बोले कुंपन दासे प्रभु को बरधन धर हस हस घूंगड खोले हस हस घूंगड खोले माई मेरो शाम लग्यो संगडोए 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 माई मेरो शाम लग्यो संगडो भगवाननो भक्तमा निरोध अन्य भक्तनो भगवानमा निरोध ए निरोध लिला दश्मस्कंध नेवु अध्याय आदश्मस्कंध ना प्रारंभमाश्य महाप्रभुश्य अलभाचार जी ए मंगलाचरण करियो छे जे अंतरगत दश्मस्कंध ना जे प्रक्रणों छे किटला प्रक्रणों छे इनु सुचन आप शिये करियो छे नमामी रदये शेशे ली लाक्षी रादिशायनम् लक्ष्मी सहस्त्र लीलाभि सेव्यमानम् तलाविन् चतुल्विष्च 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 क्रिभिस्तताः शडभेर विराज ते योसो पंच धार दये ममाः आ कारीका अंत्रगत शिमहा प्रभुजिये शेश शाही नारायान एना थी निरोध सरुब प्रभुनी विशिष्ट विलक्षन ता आपे अईया एनों प्रतिपादन करियो छे जेम शेश शाही नारायन सागरमा शेश सय्याव पर शयन करे छे श्याचायर जी कहे छे कि तेवीज रिते निरोध सरुब प्रभुपन भक्तो ना रदे रूपी शेश पर लिला रूपी दूद ना समुद्रमा आप शयन करे छे ख्षिर सागरमा जे नारायन जे शेन करी रहा छे एनी एक लक्ष्मी विधी पुर्वक एनी सेवा करी रही छे परन्तु अहिया तो अनन्त नित्य सिल्धा पुष्टी-पुष्टी भक्तो गोपी जनो शे ठाकुर्जी नी सेवा मा एमनी लिलाव मा जुडाए ली छे एमनी सेवा करे छे शेश साई नारायन केवल धर्म निधी स्वरूप छे जारे निरोध सरूब प्रभू संपूर्ण कलाओना भंडार छे अतह पूर्ण धर्मी सुरूप आप छे ए पूर्ण पुर्शोतम परब्रमसी कृष्टन ने नमस्कार नमामी नमस्कार करू छू यदि पी दश्मसकंद अंतरगत नेव अध्याये छे परंतो शे महाप्रभु जी ए दश्मसकंद अंतरगत ना जे छाक लीला जे ब्रह्माजी ने मोहत हयो जे मा ब्रह्माजी नी स्तुती ना जे त्रण अध्यायों छे ए अध्यायों ने आपे प्रक्षिप्त माने आचे जे ए प्रक्षिप्त अध्यायों ने स्विकार करिये तो दश्मसकंदना सित्यासी अध्याय थाए प्रक्षिप्त अध्यायनों मतलब के जे ए ब्रह्मस्ति ब्रह्मा जी ने जे मोहत हयो वाचड आओनों गौव असनों जे हरन करी ने ले गया जे आगर आपने प्रसंग लिलाओं मा जोईशो जे नाओ पर सुबोधनी जी पंड छे परन्तु आप शी एवी आग्या करें छे कि ए लिला सारस्वत कल्पनी नथी अन्य कल्पनी छे एटले प्रक्षिप्त अध्याय मान्या कि पाचड ती ये जोडवा मागन छे तो आप प्रकार्ति शी महाप्रवजी सित्यासी अध्याय बतावी ने चतरविष्च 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 त्रिविष्च तथा आप आग्या करी रहा छे कि चतरविष्च के जे दश्मसकंदना जे प्रथम चारत ध्याये छे जन्म प्रक्रणना चारत ध्याये के वाये छे के जेमा भगवत प्रादुर भावनु कारण शू छे एनू निरूपन करवा माँ दरेक वेश्णों पाठ करतू होई छे मंगलाचरण मा नमा अमीर देशे लीलाक शिराद दिशाईनम दरेक लगभग वेश्णों बाडत ने पन आ मंगलाचरण याद होई छे याद रहे आज सुबोधनी जीनी कारीकाओ छे अने पुष्टिमार्ग नी प्रस्तावना छे के एक कारीकाओने मंगलाचरण रूपमा बताव मावी छे शे गुसाई जीना समय काल थी काणके जार सुधी आपने आने नहीं समझिये आपनों पुष्टिमार्ग नों प्रारंब नहीं था शंक्षिप्त मां आपने इबना दर्शन करीए तो जन्म प्रक्रण चार अध्याए के जेना अंतरगत भगवद प्रादुर भावनू प्रयोजन बताव मावी ये जन्म प्रक्रण ना चार अध्याए केवाए छे ए चार अध्याए पछी पांच थी पांतरिस अध्याए ए तामस प्रक्रण एने केवाए छे जेमां 28 अध्याए हो जन्म प्रक्रण ना चार अध्याए एना पछी 28 अध्याए ए तामस प्रक्रण ना अने ये 28 अध्यायों ने पन 7-7 अध्यायों मा वहेचे ला छे इना उप प्रक्रण जेना केवाई छे पेटा विभागा साथ अध्यायों मा एटले पांचमा अध्यायों तीले इने साथ अध्यायों इमा प्रमान इना पच्छीना साथ अध्यायों इमा प्रमयनू निरूपन छे इना पच्छीना साथ अध्यायों जे मा साधन निरूपन छे अने इना पच्छीना साथ अध्यायों जे मा फल एटले आ प्रमान, प्रमय, साध्यन अने फल कें चार उप्रकर्णों एक एक उप्रकर्ण साध्याएक . 28 सध्यायनों तामस प्रक्राण समय अनुसार आपड़े कथा अंतरगत ए प्रमान शूँचे प्रमय शूँचे साधन शूँचे ने फल शूँचे एने पन समझवानों प्रयास करीशू जे ससंग करेचे के जे सुबोधनी जीना जेने दर्शन करेचे ए आज शब्दों थी परिचित छे अनानिय जीव आज विशे ने समझी नखी शकता प्रन्तु आपड़े प्रसंगों पात ए विशे ने पन समझवानों प्रयास आपड़े करीशू तो ए अठ्यावी सध्यायमा तामस प्रक्राण एटले के तामस भाव वाड़ा जीवो छे एटले के ब्रजनी लीला ब्रजना जीवो केवा छे तामस जीवो छे ब्रज थी पची आप मत्रा पधार्या मत्रा नी आपनी जे लीला छे ए राजस लीला छे एटले पाच्छु त्रीजीव खतावियो चतुरु भिष्च चह एर राजस प्रक्रण एनी अंदर बन 28 अध्याए 28 अध्याए माँ एना चार उप्रक्रणों राजस प्रमाण, राजस प्रमय, राजस साधन अने राजस पल राजस प्रमय, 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 र तो ये 28 अध्यावी सद्ध्याईनु राजस प्रक्रण चतरुबिष्च पची आवी 23 तता हा येले मत्रा पची आप द्वारका पधार्या द्वारका नीजे लीला चे एने सात्विक प्रक्रण कहवाई छे अने ये सात्विक प्रक्रण अंत्रगत वैश्णों जनों 21 अध्य आप शी आज्या करे छे कि ए सात्विक प्रक्रण ना 21 सद्ध्याई त्रोण उप्रक्रण बताव्या छे एना सात्विक प्रमय सात्विक साधन अने सात्विक फल जारे आपनु प्रागट्टे थयू त्यारे आप चत्रुभूज सुरूब थी प्रगट्थेया कारा ग्रहमा पची आपने ब्रजमा पधारवानू अतो इटले बे भूजा धारण करी पची ब्रजती मत्रा पधारया ने मत्रा दिपाचा द्वारका पधारया अने द्वार्का धिश आप जारे बने अतारे फरिती आप चत्रुभूज सरूब थी प्रगट थे चत्रुभूज आपे धारन करे आगे अने जारे द्वार्का नी लीला प्रारंब थाई ए समय दरम्यान जिटला पन आर्यावत मा जीवो हताब अधाये माने लिदू के आ साक आर्क वासुदेव शिशुपाल यह जना भगवान में गररो आतो वलाई लाकडाना भेहत लगाड़ी दीदाने ने के हूं वासुदेव चु ओरिजनल ने अने डुब्लीक है अने अने अलो शिशुपाल यह भगवान में गरो आप तो भाकी ने अलाव आव मूक एकाद आ एकले द्वार्काना जे भक्तो चे ए सात्विक भक्त चे त्रिविस्तता हा एकले शी महाप्रवुजी ए मंगलाचरण अंतरगत दश्मसकंदना रहेला प्रक्रणोनों भाव प्रगट कर्यो चे अने ए त्रिविस्तता पचे ना च्छ अध्याए एडले 85 सी ती नेव अध्या एने गुण प्रक्रण आपशी बतावे छे के जे अंतरगत भगवानना शट धर्मोनु निरूपन छे प्रथाम चार अध्याएमा फरीती समझीलो जन्मप्रक्रण फरीत पाछण ना 28 सध्याएमा तामस प्रक्रण ब्रजनी लिलाओ एना पचिना 28 सध्याए राजस प्रक् प्रक्रण जे भगवानना शट धर्मनों सूचक छे आ प्रकाड शट भिर विराज ते यो सव पंच धार अध्ये मम तो ए प्रब्रम्मसी कृष्ण पांच प्रकाड थी रदये शेशे मारा रदये रूपी शेश शयाव पर ठाकोर्जी ये लीला विहार करी रहा छे ए प्रब्रम्मसी कृष्ण ने मू नमस्कार करू छू आ प्रकार्टिशी आचारी जे मंगला चरण द्वारा दश्मस्कंध ना प्रक्रणों ना विभाग बताव्या अवे जन्म प्रक्रण नो जे प्रारम बथाए छे दश्मस्कंध नो जे प्रथम अध्याई छे अवे प्रारम बथाए छे तीर श्लोक द्वारा ध्यानाब जो महराज परिक्षित जीए पोतानी जिग्यासा शिश्कुदेव जी आगड तीर श्लोको नामाध्यम तिकरी कथितो वन्ष विस्तारो भवता सूमसूर्ययो राग्यां चोभय वन्षानां चरितं परमाध्भुतं यदोश्चा धर्मशीलस्त्य नित्राम्मुनिसत्यम तत्राम्शेनावते नस्य विश्नोर्विर्यानिशन्षन्षन्हां कथितो वन्ष विस्तारो भवता सूमसूर्ययो हो ते श्लोको धी परिक्षित जीए पोतानी जिग्यासा प्रगट करी आप प्रथम श्लोक मात में जू एक बहु विशिष्ट भाव छे शी आचारजी समझावे छे अईयां परिक्षित जीए शुकहु भावता सूमसूर्ययो हो राज्याम चोवय वन्ष आनाम चरितम मर परमाद भुतम हे प्रभु हे शिष्ट देव जी महरात हे गुरुचरण आपे सोमसूर्ययो हो थे शूम पर le électया चंद्रवंष अने सूर्य वन्ष नी कथा सूर्य वन्ष अने चंद्रवंष जन मेला राजावना अध्वूत चरित्र आपे मने सम्ड़ागा अब यां शब्ध शो आवे पहला शिमहप्रभुजी ची आपने संकेत आपे छे सोम सूर्य योहो पहला सुमशब्दनों प्रयोग धयों पची सूर्य शब्दनों भाकि वास्तवीक्ता शुँ छे नौमस कन्द अपड़े जो जईये तो ौमस कन्द अब शौयती ृ आ सुरै वन्षणू योऊ शूर socks अने 25 सूर्य वंच शिखे ले आ जिग्या साथी परिक्षित जीना अंदर रहेली जे कृष्ण कथानी जे तत्परता छे ए तत्परता ना दर्शन थाएज के एमने सूर्य वन्ष देखायू जी नी एमने सुधु चंद्र वन्ष देखायू एटले एनना अंदर रहेलो जे भाव चे भाव या प्रगट करेश। जे आपे लीला करी छे ए लीलाओनु वर्णन अन्य एक एक चरित्र आप अन्य विस्तार्थी श्रवन कराओ। हजी सुधिन कानके नौमस कंदमा सूर्य वन्ष देखायू प्रारंब थोईवोन शंक्षिप्तमा कृष्ण कथापन संब्डावी छे। कृष्ण संक्षितमा संब्डावी के परिक्षितमा अंदर केटली जिग्यासा छे। आतुर्ता जोवा माटे परंतु जियां दश्मसकंदनों प्रारंब थोईओ। अन्य प्रारंब थता जहवे कहे चे कथितों वन्ष विस्तारों भवता सोम सूर्य यहो हो। कि हवे चंद्र वन्ष मां जिटलापन राजावनों जन्मत हो। ए अध्वुत चरित्र आप हमने विस्तार्थी आप हमने श्रवन कराओ। इदी हमारी विंती छे। अहियां एक एक शब्दनों जो विचार करवा जिये प्रिये जनों। अहियां जो परिक्षित जी जे शुकदेव जी माटे जे संबोधन करेओ छे। श्रि महाप्रभु जी वो अध्वुत भाव प्रगट करेछे। यदोष्च धर्मशीलस्य नितराम मुनिसत्तम। हे मुनिसत्तम। परिक्षित जी संबोधन करेछे के हे मुनिसत्तम। ध्यान आप जो जी मोन रहे इने मुनि केवाए। परिक्षित जी सतत्त चिंतन करे। प्रभुना स्वरुपने ध्यानमा राकीने एनु अनुसंधान करे मुनिसत्त केवाए। परिक्षित जेनारदेमा निरंतर प्रेमने निर्मल धारा वहती होए एने मुनिसत्तम केवाए। घणी वार ध्यानना माध्यमती अनुसंधान थे जाये छे। जेमु योगी जनों ध्यानना माध्यमती। होताना चितन निरोध करे छे। परन्तू ए ध्यान पछीनी अवहस्था येने जो़ों पूछो के तमने एनू अनुसंधान रहू। तो जैसे थे वापिस वैसे हो गए परन्तो फंजय शुगक्ते जिए ये अवस्था च मुस्था मैं आया तो उठतु यहाँ आटो याम श्याम ही को नाम है ये जो वस्था को मुनुस्थम अवस्था कहा जाता है शाम तन शाम मन शाम ही हमारो धन शाम ही ये शाम जी ये शाम बिनु नहीं पिये अंधे की सील लाकडी आधार शाम नाम है शाम गती शाम वती शाम ही प्राण पती शाम सुक धाम सो भलाई आठो याम है उधो तुम भय भोरे पाती लेके आए दोडे योग कहां राखे यहां रोम रोम शाम है आठो याम उधो हमें शाम ही सो काम है उधो यहां आठो याम शाम ही को नाम है आज अवस्था छे प्रिय जनो ए अवस्था ने मुनी सत्तम अवस्था कहवाए छे कि ध्यान माटे आँख मुन्ध भी नथी पड़ती यहां तो गोपी जनो ये ब्रह्मा जी ने जड़ कहे छे कि आ ब्रह्मा तो जड़ छे कि आ शरीड केई बनावी छे कि आ जे पलको जारे बंद थाए छे जारे ठाकुर जी गोचार्ण करीने ब्रिजमा पदा रहे छे तो ये पलकांतर वियोग पण अमारा ती सहन नती था तो के देवताओनी पापण नती बनावी तो आ अमारी पलक्षुकाम बनावी छे भक्तो तो ये गोपी जनो तो ये ब्रमा जी ने जड़ उधिक्षतां कि वो जड़ चे ने एकली समझ नती गणिवार वेश्णों गणिवार एवा जीवों ने जारे जो ये मंदिर मा जाए दर्शन करवाने आखो बंद करीले अरे आखो बंद करके केसे दर्शन हुआ नयन भर देखो नंद पुमा ठाकुर जी तो नयन भर इमने पान करिये आ नयनों नी यहां सार्थकता रहे दिछे नयनों की करी कोटली पुतली पलंग बिछाये पलगों की चिकडारी के पीय को लिया दिछा ये नयनों की सार्थकता है ओधो यहां आठो याम शाम ही को नाम है ऐसी जो अवस्ता एपना कि वार तो ब्रजमा एक गूपी समादि मा बेसी गे नारत जी आवि गोपी ने कहीओ और गूपी यह ब्रजमे जब कुँए ब्रजमे बताओं नारज जी हमारे यहां पर अपने ब्रज में तो बड़ो जुलम हो गयों कि बड़ो जुलम हेरों कि नारज जी के ब्रज में जुलम तो कि हां तुरी का जुलम भयो तो कि का बताओं नारज जी जहां देखूं वहां पे शाम कच्छू काम में हमारों चित लगे नहीं करते थाकूर्जीoca रसोई सिद्द करें तो वहां प्रभु मदूर मदूर भेणू बजाए कच्छु काम 2400 घंडा वही को ध्यान वही को चिंतन है तो यह द्यान के द्वारा का होगो अदो गोपी पर करust लारत जो अंदर उसएं द्वब वा बोलो ये अवस्था गोपियों के जो अंदर घुस गयो है तो वाकू निकाल वे के लिए ध्यान में बेठी है तो नारत जी कह रहे हैं तो कि का भयो ध्यान के द्वारा ये निकल गयो कि निकड़ी के अंदर थी तो कि नहीं तो कि शूत्यू तकि माखन चोर आडो वेजु मन में गड़ो है माखन चोर आडो वेजु वो तो टेढ़ो है और हमारे अंदर गड़ गयो वदारे घुसी कि अंदर आ ध्यान माध्यम ए विस्तिती मुनी सक्तम आज शिशुग्देव जी माटे जे शब्दनों प्रयोग करें कि शुक्देव जी के वाज है कि हे मुनि सक्तम कि यदोश्च धर्म शील अस्तिया यदो को यहां पे धर्म शील कहा जिहान दीजिये एक बात पर साँजो विस्तार करिये ना आखो आध्यन विशय चे आँ दश्मस्कंद भागवत यदोश्च धर्म शील से जे धर्म युक्त जे यदु महराज अवे जो यदु महराज ने जो शंक्षिप्त मां स्मरण करिये एमना चरित्र नू तो एमने तो पितानी आग्यानू उलंगन करियो तो नुमस्कंद मां येमनी कथा आवे छे जारे शुक्राचार जीनो श्राप येमना पिताने लाग्यों ययातीने अकाल वृद्धत्वनी प्राप्ति थाई हवे ओला ययातीने हजी भोग विलास भोगवाने इच्छा तो एना दिक्राचने किदू के तारी युवावस्था तुमने आप एना ययातिना बेपुत्र हता तो सुथी पमोटो आ यदू एने किदू के तारी युवावस्थानों तुमने दान कर तो हुँ हजी भोग विलास भोग विशकू अवे आ यदू महाराज मनमा चिंतन करे कि आप पिताजी हजी मनमी वासनाओ येनी पूरी नथी थाई भोग विलास नी अमा हजी येमनी चित्त भृत्ति लागे ली छे अने युवावस्था तो भगवद भजन माटे नू छे और यह मारी और यूवावस्था प्राप्त करीने घूग विलास भोगवसे तो युख विलाई तो युल अनरत मारी तो पहला शाथ युख कहतु युख हे उपान मता सथ Mer Mor E inform life युख फाल चाहई च्राव सब्ट मार्च निशाए तो मॊन्झछ करने परन्तु हुआ अधर्म नहीं करू तो जिये यदू महराजे धर्म माटे धन पन छोड़ी दिधू एवा कुल्मा भगवान नुँ प्रागेट्टे थेवुँ छे पितानी आज्यानु पालन करे एधर्म शील नहीं परन्तु पितानी आज्या धर्म युक्त छे के नहीं एवीचारी ने आज्यानु पालन करे एधर्म शील पूत्र कहवाए। माताा पिता पुत्रों ने रोगता होगो ये टलू प्रोस्ताहन अने लोकिक कार्य कार्य माट जीवी का माटे नू करता होए छे ए माता पिता आध्यास्मिक जीवन माटे एकली प्रेणा मथी आफ़ता तो आवा समय मा आ धर्म शास्त्र आपण ने समझावे छे के पुत्र नुपन शू विधर्म छे ये माता पिता नी आग्या धर्म शील छे के नहीं एतला माते आईया यदुष्च धर्म शीलस्य तत्रान शेना वतिर नश्य परिक्षित जी कहे छे के ए यदुना वन्ष मा जी भगवान इना बद्धा अन्शो साथे जी प्रगट थया कारण के पुराणों मा छो प्रकार्ती भगवान अउतार धाये चे के तो पूर्णा अउतार, परिपूर्णा अउतार, कला अउतार, अन्शा अउतार, आवेशा अउतार और अन्शा अन्शा अउतार तो भगवान जे यदू कुल्मा एमना समस्त अंश साथे जे प्रगट थेया अवतीर ये यदुर वन्शे भगवान भूत भावना कृतवान याली विश्वात्मा तानीनो वदविस्तरात तो एक प्रिष्ण कथा सामभडवा माटे मारू मन लालाईत छे अने भारत प्रिथ्वी पर अवतीर न थाईने आपे जे जे लिला करी छे ये बधी लिलानो आप विस्तार करो कारण के आज एक कथा समभडवी रहा छे आप केवा छो शे शुकदेव जी केवा छे परिक्षित जी कही रहा छे के निवरत तरशई रुप गी ये माना भाव आउशधात शुरत्र मनो भी रामात ता उत्तम शलोक गुणानो वादात पुमान विरत्जियेत विना पशुप ना आज बाव विशिष्ट श्लोक छे अश्लोक अंतरगत शे महाप्रभुजी सुबोध्नी मा आज्या करेछे के शुकदेव जीनो शुरुप केवुँ छे के निवरत तरशई रुप गी ये मानाद शुकदेव जी कही रिते कथा करी रहा छे शुकदेव जी केवा छे के जे बद्धी तुरुष्णाओं नश्ट थई गई चे निवृत्त तरशी जो स्तमस्त तुरुष्णाओं से जो निवृत्त हो चुके हैं एसे शिशुकदेव जी अने ए शिशुकदेव जी रुपगीय मानाद रदय मा ठाकुर जीना स्वरूपने धारण करीने कथा करी रहा चे प्रभूना सुरूपने चिंतं करीने ज्यारे वक्ता भगवानना सुरूपने चिंतं करीने भगवत कथानी पैपान श्रोताओं ने करावे जे त्यारे एशी ठाकुर्जी ना चर्णारविन्द नी जे पराग छे जे सुगंद छे ए वक्ताना वाणी माती शक्त रूपे प्रकट थाए छे अने श्रोताना कर्णेंद्री अद्वारा ए भक्तना रदयमा प्रवेश करी जाए छे अने ए भक्तना समस्त तापने नश्ट करी ले छे जारे ए वक्ता रूप गीय मानाद ठाकुर्जी ना सुरूपनु चिंतन करी ने भगवद कथा करे ठाकुर्जी नी एक कथा केवी छे तो के भाव आउशधात श्रोत्र मनोबी रामाद भाव आउशधी रूपु छे संसार ना ताप ने निब्रत करवा बाड़ी भव आउशधात अने जारे ए जीव ए आउशधी ने ग्रहण करे छे कथा नूँ श्रवण करे छे तो ए श्रवण ना माध्यमती एनी श्रवणेंद्रिय पवित्र थाए छे एटले कहिऊ श्रोत्र मनोविरामाद कथा सामड़ी शू तो कान पवित्र थशे अने कथा नी साथे एना अर्थोनो विचार पण आपड़े करी शू तो एना थी आपड़ू मन पण पवित्र थशे तो आठाकुर्जीनी कथा श्रोत्र अने मन बंदेने पवित्र करवा वाड़ी एवी आ कथाती कोण दूर रही शके शि महाप्रभुजी सुबोध्नी मा आज्याद करे छे पूमान विरत्यत विना पशुपना आश्लोक अंतर्गत आपशी आज्या करी के पांच प्रकारना जिवो छे जिनने कथा ती दूर भागे छे जिनने कथामा रस नती आओतो पांच प्रकार्णा जीवुश्य महाप्रभुजी बतावे छे आत्म घाती कर्म जडो निंदित आर्थ रतह सदा पशुस्त्री व्यतिरश्चेत विरक्तो नत्तत प्रथह कारीका मा आपशी आग्या करी के आत्म घाती जीवुचे जिने कठामा आनंद नथी आओ तो जे कठाती दूर भागे छे जे कठाने केवल उप्चारिकता पूर्ण श्रवन करे छे एमानू एक जीवुचे आत्म घाती जीवुचे जहान आपव प्रभुनू चरित्र प्रभुना गुणगान अंतह करण्ण दोशों ने नाश करवा वाड़ु छे आने जे आ कठाती दूर रहे छे ए आत्म घाती जीवुचे जे आत्मानु घात करवा वागत। बीजू छे कर्म जड़ जीव। एटले के केवल वेदिक क्रियाओं मा लागेलो रहे छे एना अंतसमा भगवद भक्ती नखी होती। कर्म कांड आदी मा एनी वधारे रुची होती। कर्म जड़ जीव। एने पन कथामा रुची नखी आओती। त्रीजो छे निंदित आर्था रत हसदा। जे पुन्य प्राप्त करवा माटे धर्मना नाम पर जे हिंसा करे छे। पुतानु स्वार्था सिद्ध करवा माटे धर्मना उपन जे प्रयोग करे छे। जे निंदित कर्म करवा वाड़ो छे। एने पन कथामा रुची नथी आओती। चोथो जीव शी महा प्रभुजी कहे छे के पशु जीव। पशु जीव कोने कहवाए। श्याचाएर जीव लखे चे के व्यवहार शुन्यत्तिव सती परमार्थ शुन्यत्त्वं। एटले के जे व्यवहार अने परमार्थ बंदेने नथी जानतो ये पशु जीव छे। तो ये पशु जीवने कथामा आनंद नथी आओते। जेने व्यभार साधतापण नो आवे औने परमार्त साधतापण नो आवे। अने पांच मा आछे स्त्री जीवत्वम, स्त्री जीवने पण कथामा रुची नथी आओते। ध्यान रहे, अईयां जे स्त्री जीवनी बात करवामा आवी रही छे, ए स्त्री जीवनों मतलब कोई स्त्री देहे धारण करेली स्त्री नहीं, साधारन बुद्धिती एम विचार आवे के कथाव मां तो महिलाओ वधारे रस लेता होए छे भगवद कारे मां तो महिलाओ आगण पड़ता होए छे तो यहां स्त्री जीव के हम कहा के जिने कथा मा रूची नुखिया आचारेवनी वानी गुढ़ार्तुती भरेली छे समझ अने पुरुष जीव देह जिम बेप्रकाड ना चे पुरुष अने स्त्री एम जीव पण बेप्रकाड ना चे याद रहे देह अने जीव बन्ये अलगए छे अलग-अलग तत्त्व चे तो स्त्री जीव कोने कहीशु स्त्री जीवनों मतलब छे के परमार्त शुन्यक्तिवे सती व्यवहार चात्तुर यत्त्तवं स्त्री जीवत्त्तवं अवे आविस्त्री जी कोई पुरुष माँ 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 पुर स्त्री जीव प्रक्रती परवश चे तो स्त्री जीव एटले के जे परमार्तु शुन्यत्व छे अने पुरुष जीव कोने कहीशू तो के व्यवार चातुर यत्त्व सती परमार्त चातुर यत्तम के पुताना व्यवार ने एविर्थे निभावे छे के जे नाथी एनो परमार्त पण सिद्ध धही जाए एचे पुर्ष जीव शिमहाब्रभुजी आग्या करे छे प्रिये जनो ठाकुर्जी नू चरेत्र त्रोण प्रकार्थी उत्तम छे एक तो स्वरूपत हो उत्तम क्याण के भगवद कथानों सीधो संबंद भगवानना स्वरूप साथ है छे जेम, मीठा, दूदमा, खांड, एमा मलेली होए जिस प्रकार से जो चीनी है वो उसमें घुर्ट है वापिस उसको हम उसमें से निकाल नहीं सकते उसी प्रकार से एज रिते ठाकुर्जी पन पोतानी कथा मा ओत प्रोत छे एटले आ सीधो कथानो संबंद स्वरूप साथे नो छे एटले कथा स्वरूप तह उत्तम छे सुबूध नीमा आप आग्या करे छे शिमहा प्रभुजी आग्या करे छे कि बीजी फलत अह उत्तम आ भगवद कथा सिधो फलनो संबंद करावा वाड़ी चे कारण के कृष्ण जो फल छे कृष्णात परम नास्त देगो ना कृष्ण नहीं फल है यले फलत हा उत्तम अने त्रीजू छे विश्यो तमत तत्स्यापी भगवद कथा नो आजे विशय चे एना विशय ना मुख्य जे नायक चे भगवानसी कृष्ण चे एले आना थी बीजो उत्तम विशय बीजो कोई न थी एकले कहिऊ के विश्यो तमत तत्स्यापी त्रोन प्रकार थी आ कथा उत्तम चे प्रिय जनो आपने महद भाग्य शाली छी एक आ फलनो अनुभव करावा वाड़ी एवी कृष्ण कथा एवी निरोध लिला आपने श्रवन करवा माटे ही आपने बधा तत्परत तया छे पी बत्वम तन मुखाम भोज चुतम हरी कथा मृतह शुकदेव परिक्षित जी कहे छे के बस आपना मुखार विन्ती एक कथा नो हुँ निरंतर पैपान करवा मांगू छू तेर श्लोको मां एटली जिग्यासा परिक्षिते प्रगट करी दी एटला व्याकुल तत्परत आती कथा नी जिग्यासा प्रगट करी परिक्षित ली जिग्यासा जो इने शुकदेव जी ने समाधी लागी गई यह ना अंदर भावो ना तरंग आवा लागी गया विचारवा लागी गया वे ओं कथानो प्रारंभ क्या थी करू ज्यारे शिरोताज जिग्यासु होई तो वक्ताने पण आनन्द आगा पछिरोताज उदासीन होई तो पछी वक्ताने पण आनन्द आगा ज्याँ परिक्षितन आंदर आतला नाना प्रकार नी जिग्यासा आजोई तत्परता आजोई अन्य ए तत्परता सामडीने शुपदे आवे के ज्यान समाधिस्त थे गया तो पची कथा कॉन कर शे कथा माटे तो जागृत ता जो ये न तो समाधि धी जाए तो कथा कॉन करे इतले तम्हें जुओ तेर श्लोक ज्यां पूरा थाई जे न पची आवे चे सिधू श्री सूत उवाच नेवम निशम्य ब्रगु नंदन साधु वादं वया सकी सभगवान अथ विश्णु रातं प्रत्यर्च कृष्ण चरितं कलिकल्म शग्नं व्याहर तुमारमत भागवत प्रधान हम सूत जी कहे छे के परिक्षितना उद्गार श्रवन करीने शुकदेव जीने समाधिस्त थे गया अने हवे जारे ए समाधिस्त थे गया तो भगवान साक्षात एना अंदर बिराजमान थे गया एटला माटे अईयां शुकदेव जी माटे शु संबंधोन संबोधन करवा मावियो वया सखीस भगवान अथविष्णु रातम हवे शुकदेव जीने अंदर शाक्षात भगवाने प्रवेश करी लिदो कि हजी सुधी ना वक्ता नौमस्कंद ना वक्ता नौस्कंद सुधी ना वक्ता तो शी शुक्देवजी हता पड़न्तु दश्मस्कंद एतो निरोध लिला छे एतो पुष्टी लिला छे अन अवे एनू वर्णन तो हूं पोते करीश एकले भगवान स्वयम शी शुक्देव आम आवे छे परन्तों क्या गोपी जनोंना नामनु स्पष्ट पणे उच्छार नाथी कोई पण गोपियोंना नाम नाथी राधाजी नू नाम पण जोवा नहीं मड़े कारणके एतों प्रहुना अंतस्त्त्त विशय छे एतों ठाकुरजी नी प्रेयस ही छे एतले प्रहुए पोता नाजे नीज अंतरंग छे एम ना नाम सक्ष्ट मनु थी करया बाकी अन्यानन नाम तम ने जोवा अमडशे परन्तु पोतानी प्रियोसिन अना नम्नुति कारण के आ दश्मस कनना वक्ता प्रियोजनो ठाकूर्जी स्वयम छे अथ विश्णुरातम वय्या सकीस भगवान अथ विश्णुरातम तदन स्थितो भगवान वेतार चेत्यतम इत्यर्धम शिमहाप्रभुजी आग्या करे छे कि हवे भगवान जिश्शुप्देवजी मास्तित थे गया अने पोतानी कथा आप पोतेज संब्ढ़ावी रहा छे दश्मसकन्ना वक्ता आप सेवा करे श्रीहरी यज्यभोगता यज्यकरता आपज पोतानी लिलाओन वणन करे छे एकले आ लिलानी मदूरता और वधी जाये छे प्रिये छे खुब सुन्दर आ जन्म प्रकरणनों प्रसंग छे समय आजे घणों थाई गयो छे बहार वागवा आवी गया छे समय नी पन मर्यादा छे आजे एक मनों भाव अमारों एवो हतो के आजे ठाकुर्जीनों जे प्रागट्यना जे श्लोकों छे ए समयनों जे वर्णनों छे अने ए वर्णन अंतरकत्षी महा प्रभुजी ए पन जे सुबोधनी जे भाव प्रकट करयो छे अधसर्व गुणों पेत कालप प्रम शोभन यरहे बाजन जन्मक्ष शांतरक्ष ग्रहत आरकम ए जे साड़ा आट जे श्लोक जे छे ए नी अंदर जे पंच महा भूत ने शु अनन्द लेए लेकिन समय एकलो छे नहीं तो कोई बात नी आपने पासे आउनार जे लिवशो छे आउती काले आपड़े ठाकुरजी ना जन्मनों आनन्द लेवा माटे जता होई जम गोपी जनों नन्महसों मा गई तो किटली किटली गोपीयों ने साथे लेई ने नन्मह सोनों आनन्द वधाई लेई लेई ने नन्महसों मा गई तो आपड़े पण एज भाव साथे के आउती काले गोपी गवाल बदाने साथे खेंचता एकला एकला नों अवाए तो नन्महसों मा ए वधाई साथे उससाह साथे आउती काले आगणनी कथा आगणना प्रसंगों जोईशू आज इनी कथाने आपने अहियांज विरा मापिये एनी पहला आओ बे मिनिट भगवत नाम संकिर्तन नों आश्रे लेने कथाने विश्रा मापिये गोविंदर गोविंदर गाईय इए तजय याद धिगो पादे कृष्ण गाईय इए गोविंदर गोविंदर गाईय ए पहला किष्ण गाईय। यहां, गिरधाय, गिरधाय, गाईये रे बजो नंदा के लाल कृष्ण गाईये रे घिलदारे घिलदारे गाईए रे भजो नन्दा के लाल कृष्ण गाईए रे रादे गोपाले कृष्ण गाईए रे भजो नन्दा के लाल कृष्ण गाईए रे आगो बिन्दे गो बिन्दे गाईए रे भजू रादे गो पादे खृष्ण गाईए रे आगो बिन्दे गो बिन्दे गाईए रे रादे गो पादे खृष्ण गाईए रे हाँ गोपियों के लादे खिष्णे गाई ये भग मंद्रा के लादे खिष्णे गाई ये हाँ गोविंदे गाई ये गोविंदे गोविंदे काई ये रे किरधारी किरधारी काई ये रे हाँ गोविंदे गोविंदे काई ये रे गोविंदे गोविंदे काई ये रे हाँ गोविंदे गोविंदे काई ये आप्रेकारे प्रसम्दिवस्नों सस्संग आपना रदेनी पुष्टी थाया पुर्वे विरामलेवा जेर्योशे कथा चरित्रे वो विशेची के नो विस्तार मैनाओ सुधी थे इशके अने जारे आचारे वरो ना मदूर शिमुके बगवचरित्रा उगाही थत्तु ओई तो एनी सीमाज नहोई शके दसमसकंद भागवजी प्रमुख विशाई भागवजी नी भुमिका सस्संग नू महात्म्या अने दसमसकंद नू शी महाप्रोजी द्वारा मंगलाचरन मा जे स्वरूप प्रगट कराया हूँ छे इना विविद अध्याहो नम अध्यमती इतला प्रवेश्चा थे आज नी कथा नू आपने अच्वन कर्यू पगवच स्वरूप नू दर्शन स्वयम भगवान सुख्देवजी नारुदेमा बिराजी तरी ने आवत आवतिकाले आपने कराविए पशी भगवच प्रागेट्टी अने नंदोस्सो लोपक्रम निवधाई आवतिकाल उपर विराम राखी अने आजे सस्वरूप करी रहाची है आवो सी भागवजी ने आर्तिमा आप्रसोप सम्मिलित था हिए हूं मनोर्थी परिवार्ना सब् यह प्रकारे शांती भाई सुधानी परिवार्ना कोई स्वजय नुपस्तितु देवने पडूपसित्र वह नंती निलेश भाई दडुक परिवार जेव कथा सत्र ना मुख्यमनोर्थी चेमना परिवार्ने पण आर्तिमा प्रस्तुत्त था हिए हूं में निवधन करिश सुबेच्छा मनोथी सुरूपे चेमाथी पण कोई उपस्तित हो तेमने पड़ आर्तिमा सम्मिलित्थ वा निवधन अने भूमी पूजय ना मनोथी सुरूपे सतिश्भाई गांगडिया परिवार माथी पण जो कोई उपस्तित होए तो आवा धाने निवधन करिश आओ आपने सव साथ आमने जापन चीए त्या मांसी सुरूपे शी भागवजी ने आतिमा सम्मिलित्थ ये शी वल्लप स्वतह पन आचार पीट पर गिराजी तर्जी वल्लप अने शी भागवत बने सुरूपे ने आर्ति दो आपने इस खाते आननमने आवो आर्तिमा रत थाई सब आरति उतारो मेरे लालन की मात यशोमति करत आरति धिरिदर लाल गुपालन की सब आरति उतारो मेरे लालन की तंसनि गंदन जय जग मंदन करश्ण करुपालु दयालन की सब आरति उतारो मेरे लालन की प्रजजन मिलिसम मंगल दावत चबिनी रखतन दलालन की सब आरति उतारो मेरे लालन की मूरम पुटे पिताबर कुंडले मुकबर लाली घुलालन की सब अरती उतारो मेरे लालन की मोतन मालकी और छटायर उपर तुलसी मालन की सब अरती उतारो मेरे लालन की प्रश्न दाज बली आलिच भीपे प्रश्न गनेई आलालन की सब अरती उतारो मेरे लालन की परमक्रपाल श्री बल्लम अंदरन करत गुपानिच है सद माद जे जन शरन आय अंचरही गई सोबत सिगो भर्दन नादन परम उतार चतुर चिंता मणी राखत भवदारा वहत बजग श्रदास काज सबसरही जोजाने स्री विटलनाद परमक्रपाल श्री बल्लम अंदल करत गुपानिच है सद माद दीश की जै चिवागवत भगवान की जै श्याम संदर्श्यम में माहरा निदी की जै